Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Reincarnation of the strongest sword god. Chapter 171 to 180। Red leaf town में एक रेस्तरां के अंदर अथर्व आखिरकार उन सभी परेशानियों को दूर करने में कामयाब रहा जिसने उसे अभिभूत कर दिया था। एकांत कमरे में कोई उन्हें परेशान नहीं कर सकता था। दस मिनट से अधिक समय व्यतीत करने के बाद कोला और अन्य के लिए आवश्यक कार्यों पर चर्चा और व्यवस्था करने के बाद जैसे ही वे कार्रवाई करने वाले थे। नेता, जैसा कि अपेक्षित था, उस अस्थिर विनाश ने जवाबी कार्रवाई की है। फिलहाल आधिकारिक मंचों पर एक वीडियो सामने आया है। पोस्ट में यह भी कहा गया है कि अपनी जान बचाने के लिए आपने स्वेच्छा से अपने ही साथियों को मार डाला, अत्यंत निंदनीय। पोस्ट के नीचे भी बहुत सारे लोग आपकी निंदा कर रहे हैं, कोला ने कहा। फायर डांस और अन्य लोगों ने पोस्ट पर भी नजर डाली। ईश्वर कोटि का विशेषज्ञ एक नीच छोटा आदमी है। प्रमाण उपलब्ध है। तुरंत ही टीम के हाव भाव उग्र हो गए। उन्हें अंदाजा नहीं था कि उनके पूर्व साथी इतनी बेशर्मी से पेश आएंगे। वे वास्तव में अथर्व पर आरोप लगाने के लिए खड़े हुए थे। उन्हें स्पष्ट रूप से अथर्व का इनाम मिला था, फिर भी उन्होंने इसे ऐसे कहा जैसे उन्होंने अथर्व से दोस्ती के कारण केवल मार्शल यूनियन पर हमला किया हो। जब उन्हें अपने गलत कामों का एहसास हुआ तो जब उन्होंने अथर्व को बदनाम करने की कोशिश की तो उसने उन सभी को मार डाला। ऐसा विश्वासघाती छोटा आदमी विशेषज्ञ कहलाने के लायक नहीं था। हालांकि जैसा कि अथर्व बहुत मजबूत था और वे केवल कमजोर लोगों का एक समूह थे, वे न्याय पाने के लिए शक्तिहीन थे। वे ऑनलाइन अथर्व की निंदा कर सकते थे। सबूत उनके पिछले नेता फायर डांस अथर्व की वर्तमान टीम में शामिल होने में निहित है। यह अकाट्य ठोस सबूत था कि अथर्व चुनौती नहीं दे सकता था। अथर्व मूल रूप से व्हाइट रिवर सिटी में बहुत प्रसिद्ध था। उन्होंने न केवल एक टीम कालकोठरी के नरक मोड़ को साफ किया, बल्कि उन्होंने हिम देवी के साथ एक अस्पष्ट संबंध का भी आनंद लिया, जो दूसरों की ईर्ष्या बन गया। अब जब उन्हें लेकर एक स्कैंडल सामने आया तो पोस्ट बेहद एकतरफा होने के साथ ही अथर्व सबके निशाने पर आ गए। पोस्ट के जवाब में तमाम तरह की गालियां लिखी गईं। अथर्व के पिछले कुछ समर्थकों ने भी अथर्व के घिनौने व्यवहार पर अपना आघात व्यक्त किया और पहले से ही उनके खराब निर्णय की निंदा की। तुरंत यह पोस्ट व्हाइट रिवर सिटी में सबसे ज्यादा देखा जाने वाला विषय बन गया। ब्लैक फ्लेम और हैमर ट्रेडिंग के बीच युद्ध के दौरान बनाए गए पोस्ट को पार करते हुए इसकी व्यू काउंट बढ़ गई। नेता, चलो अभी पलटवार शुरू करते हैं। कोला अब इस उपहास को सहन नहीं कर सकती थी। अस्थिर तबाही बहुत ही घृणित थी। वह अथर्व को सीधे युद्ध में पराजित करने में असफल रहा था, इसलिए उसने अथर्व की प्रतिष्ठा को बदनाम करते हुए छाया से प्रतिशोध लिया। हालांकि अथर्व को कोई खास नुकसान नहीं हुआ, फिर भी उन्हें भविष्य में अपना गिल्ड स्थापित करने की आवश्यकता थी। इस मामले से अंधे हुए खिलाड़ी निश्चित रूप से ऐसे नेता के साथ गिल्ड में शामिल नहीं होंगे। वे अपने गिल्ड को कैसे विकसित करने वाले थे? वे उन बड़े संघों के साथ कैसे प्रतिस्पर्धा कर सकते थे?
हाँ हाँ हाँ। प्रमाण और तर्क दोनों के साथ सही कहा आपने। मैं बहुत हृदयान्वित हूँ, मैं फाड़ रहा हूँ। पोस्ट देखकर अथर्व हंसे बिना नहीं रह सका। अथर्व ने इस तरह के हथकंडे अपने पिछले जन्म में अनगिनत बार देखे थे। उनमें से अस्थिर तबाही ने अपने दुश्मनों पर प्रहार करने के लिए एक दर्जन से अधिक बार ऐसी रणनीति का इस्तेमाल किया था। अथर्व यह स्वीकार किए बिना नहीं रह सका कि यह युक्ति वास्तव में प्रभावी थी। हालाँकि तो क्या? अस्थिर तबाही पहले की तरह ही थी। अंत में वह अभी भी मार्शल यूनियन के गिल्ड लीडर नहीं बन सके और खेल के बाद के चरणों में उनकी ताकत कई चरणों में आयरन स्वॉर्ड लायन से भी कमज़ोर थी। पूरी ताकत के सामने सभी छोटी छोटी चालें बेकार थीं। ठीक है, सभी को बर्खास्त कर दिया गया है। साइलेंट दलदल में जाएँ और ब्लैकी और लोनली स्नो से मिलें। इसके अलावा इन दो ग्रुप आइसोलेशन स्क्रॉल को लें। इनका उपयोग करने के लिए शहर के अंदर एक जगह खोजें, फिर शहर और साइलेंट दलदल के लिए सिर छोड़ दें। अथर्व ने दो टियर एक ग्रुप आइसोलेशन मैजिक स्क्रॉल निकाले, उन्हें फायर डांस और कोला को सौंप दिया। समूह अलगाव स्क्रॉल ने खिलाड़ियों को स्टील्थ मोड में प्रवेश करने की अनुमति दी और गति को 10 परसेंट बढ़ा दिया। यह केवल एक गैर जुझारू स्थिति में इस्तेमाल किया जा सकता था और इसकी अवधि आधे घंटे की थी। खिलाड़ियों के युद्ध में प्रवेश करने पर स्टील्थ प्रभाव टूट जाएगा। इस मद के साथ कोला और अन्य लोग निगरानी से बचते हुए आसानी से ब्लैकी से मिल सकते थे। समूह रेस्तरां से चला गया। इस बीच अथर्व खुद रेड लीफ टाउन के टाउन हॉल की ओर चल पड़ा। अस्थिर तबाही, मैं आपको अभी सिखाऊँगा कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप अपनी आस्तीन ऊपर रखते हैं, पूरी ताकत के सामने यह सब व्यर्थ है। अथर्व मुस्कुराया क्योंकि उसने आधिकारिक मंचों को बंद कर दिया था। इसके बाद उन्होंने कड़े पहरे वाले टाउन हॉल में प्रवेश किया। Red Leaf Town slums the enchanted bar. यह वर्तमान में भगवान के डोमेन में दिन का समय था। अधिकांश खिलाड़ी मैदान में बाहर थे, लेवल अप कर रहे थे, इसलिए बार में बहुत कम खिलाड़ी थे। हालाँकि वर्तमान में बार के कोने में बैठे दस से अधिक पुरुष उच्च स्तरीय उपकरणों से लैस थे। एक जानलेवा हवा ने इन दस से अधिक पुरुषों को घेर लिया और उनमें से प्रत्येक के पास एक जहरीले सांप के समान तेज टकटकी थी, जिससे दूसरों के रोंगटे खड़े हो गए। इन लोगों की उपस्थिति ने अन्य खिलाड़ियों को एक के बाद एक बार से उनका पीछा करते हुए उनसे एक सम्मानजनक दूरी बनाए रखी। इसलिए मौजूद एनपीसी के अलावा केवल ये दस प्लस पुरुष ही भीतर रहे। मोटी भौहों वाला एक आदमी इन खिलाड़ियों के सबसे बाहरी किनारे पर बैठा था। वह martial union iron sword lion के पूर्व कप्तान थे। इस समय आयरन स्वॉर्ड लायन ने मार्शल यूनियन के गिल्ड प्रतीक को नहीं पहना था। यह दर्शाता है कि वह अब मार्शल यूनियन के पुरुषों में से एक नहीं था। आयरन स्वॉर्ड, तुमने इस बार अच्छा किया है। यह केवल आपके लिए धन्यवाद है कि अस्थिर तबाही ने जैसा चाहा था, वैसा ही किया है। एक बार जब हम लौट आएँगे तो मैं आपको आपके प्रयासों का श्रेय दूँगा। जब तक आप कड़ी मेहनत करना जारी रखते हैं, जल्दी या बाद में आप अंडरवर्ल्ड के एक बाहरी सदस्य, एब्सोल्यूट हेवन के समान हो सकते हैं। मेज के सिर पर बैठे साउथ वुल्फ ने आयरन स्वॉर्ड लायन की प्रशंसा की।
धन्यवाद लॉर्ड साउथ वुल्फ, आपके समर्थन के लिए। मैं निश्चित रूप से संस्था द्वारा दिए गए सभी कार्यों को पूरा करने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ दूंगा, आयरन स्वॉर्ड सिंह ने आदरपूर्वक कहा। उसका चेहरा अत्यधिक उत्साह से भर गया। जब से एब्सोल्यूट हेवन ने उसे साउथ वुल्फ की सिफारिश की थी, आयरन स्वॉर्ड लायन ने पाया कि उसका पिछला स्व एक कुएं में मेंढक था। उसका भूतकाल वास्तव में नहीं जानता था कि परमेश्वर के राज्य का जल कितना गहरा है। गॉड्स डोमेन में शामिल हित उसके लिए समझने के लिए बहुत बड़े थे। अगर वह अंडरवर्ल्ड जैसी रहस्यमयी संस्था के संपर्क में नहीं आता तो उसे इस विशाल रहस्य के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं चलता। जब आयरन स्वॉर्ड लायन को इस रहस्य के बारे में पता चला तो वह तुरंत दंग रह गया। उसने यह भी सोचा कि उसने गलत सुना है। इस द्रुतशीतन रहस्य को स्वीकार करने में उसे दस मिनट से अधिक का समय लगा। उन्होंने इस तथ्य का जश्न मनाया कि वे बेकार मार्शल यूनियन को पीछे छोड़ते हुए अंडरवर्ल्ड का पक्ष हासिल कर सकते हैं। गॉड्स डोमेन ऐसी जगह नहीं थी जहां मार्शल यूनियन जैसे गैर श्रेणीबद्ध संघ खेल सकें। यहां तक कि तीसरे दर्जे के संघों का भी किसी भी समय विनाश हो सकता है। केवल वे दोयम दर्जे के गिल्ड या उससे ऊपर, जिनके पास एक मजबूत पृष्ठभूमि थी, वे भगवान के डोमेन में अधिकार के लिए प्रतिस्पर्धा करने के योग्य हो सकते थे। यदि आयरन स्वॉर्ड सिंह अंडरवर्ल्ड का बाहरी सदस्य बन सकता है तो वह भविष्य में एक लापरवाह जीवन जी सकता है। उस समय वार्षिक वेतन होना केवल एक छोटी सी बात होगी। अंडरवर्ल्ड का बाहरी सदस्य बनने का अधिक महत्वपूर्ण हिस्सा स्थिति और अधिकार था जो स्थिति के साथ आया था। वह शहर में निगमों के उन बड़े शॉट्स के साथ बराबरी पर होगा। यह कुछ ऐसा था जिसे उन्होंने हमेशा बनने का सपना देखा था। ये अथर्व से निपटने के तरीके पर चर्चा करते हुए आगे बढ़ते हैं। अस्थिर विनाश द्वारा उसे अभी बदनाम करने के कारण ये अथर्व देरसवेर प्रसिद्धि से गिर जाएगा। अगला कदम जेंटल स्नो के साथ उसके रिश्ते को नष्ट कर रहा है। फिर अंत में ये अथर्व को एक घातक झटका देते हुए हम उसे भगवान के डोमेन से पूरी तरह गायब कर देंगे। जब साउथ वुल्फ ने अथर्व के घमंडी शब्दों को याद किया तो वह अपनी आंखें सिकोड़ने के अलावा और कुछ नहीं कर सका। उनमें एक ठंडी चमक चमक रही थी। वह चाहता था कि वह इसी क्षण अथर्व से छुटकारा पाले। हालांकि यंग मास्टर अथर्व ने उन्हें पहले ही एक आदेश दे दिया था और उनकी सहायता के लिए अंडरवर्ल्ड गार्ड्स की एक पार्टी भी भेजी थी। इसलिए साउथ वुल्फ धीरे धीरे अथर्व के साथ खिलवाड़ करके अपना गुस्सा निकाल सकता था। इस समय परम स्वर्ग, इस समय मौन ने अचानक अपना मुंह खोला और कहा, ये अथर्व और कोमल हिम के बीच के रिश्ते को तोड़ना बहुत आसान होगा। समस्या यह है कि हम ये अथर्व से कैसे निपटेंगे। अभी अभी जो फुटेज हमारे पास पहुंचा है, मुझे लगता है कि सभी ने स्पष्ट रूप से देखा है कि वह कितना शक्तिशाली है। कई सौ खिलाड़ी भी ये अथर्व का कुछ नहीं कर सके। उसकी उस भयानक आक्रमण शक्ति को कौन रोक सकता था? पिछली बार जब मैंने उनके साथ मूव्स की अदला बदली की थी तो मैं उनके कुछ वार झेल सका था। हालांकि अगर मैं उससे अभी मिला होता तो शायद मुझे बचने का मौका भी नहीं मिलता। जहां तक सीधे टकराव की बात है, वह संभवतः दो से तीन चालों में मुझे मार सकता है। ये अथर्व के साथ अभी डील कर रहे हैं। हमारे पास केवल एक मौका होगा अगर हमारे पास उसे घेरने के लिए दस या अधिक शीर्ष स्तरीय विशेषज्ञ हों। हालांकि हमें इतने विशेषज्ञ कहाँ मिल सकते हैं?
स्वाभाविक रूप से मुझे इसका एहसास है। यही कारण है कि हमें ये अथर्व से निपटने की जरूरत है। उसके पास एक एपिक रैंक वाली वस्तु है, इसलिए उसकी ताकत तीव्र है। हालांकि आपको केवल इस वजह से हमारी ताकत को कम नहीं आंकना चाहिए। उन्होंने केवल मार्शियल यूनियन जैसे कचरे के समूह से छुटकारा पाया। हालांकि अंडरवर्ल्ड गार्ड ये अथर्व जितने सक्षम नहीं हैं, लेकिन हम वही काम कर सकते हैं। हमारे पास केवल एक चीज की कमी है, वह है अटैक पावर। शुद्ध तकनीक के मामले में अंडरवर्ल्ड गार्ड ये अथर्व से कहीं ज्यादा मजबूत है। इसके अलावा युवा मास्टर अथर्व ने विशेष रूप से हमें सहायता के रूप में अंडरवर्ल्ड गार्ड्स की एक पूरी पार्टी भेजी है। अंडरवर्ल्ड गार्ड्स की एक पार्टी के साथ भले ही ये अथर्व के पास एपिक रैंक वाला आइटम हो, फिर भी वह उनके खिलाफ बेबस होगा। इसलिए आपको इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, साउथ वुल्फ ने मुस्कुराते हुए कहा। वह बस एक छोटा सा किरदार है जो भाग्यशाली है। अगर यंग मास्टर अथर्व की कमान नहीं होती तो मैं उससे निपटने के लिए काफी होता। हमारी पूरी पार्टी को कार्रवाई करने की कोई आवश्यकता नहीं होगी, फ्लाइंग रैट नाम के लेवल नौ के हत्यारे ने अपने खंजर से खिलवाड़ करते हुए तिरस्कारपूर्वक कहा। फ्लाइंग रैट ने लेवल आठ mysterious iron set equipment the blood dawn पहना था। यह काफी है उड़ने वाला चूहा कि ये अथर्व में कुछ काबिलियत है, नहीं तो यंग मास्टर अथर्व हम सभी को यहां आने के लिए नहीं कहते। साउथ वुल्फ हमसे संपर्क करें यदि आपके पास कोई मामला है जिससे निपटने के लिए आपको हमारी आवश्यकता है। अंडरवर्ल्ड के गार्ड पूरे दिन खाली नहीं रहते। उच्चप ने हमें कल तक दस के स्तर तक पहुंचने की आज्ञा दे दी है, अन्यथा वे हमें अंडरवर्ल्ड गार्ड्स से निकाल देंगे। इसलिए हम अभी के लिए स्तर पर हैं, अंडरवर्ल्ड गार्ड्स के इस समूह के पार्टी नेता मिंगशा ने कहा। मिंगशा का शरीर काफी बड़ा था और वह चालीस साल से अधिक उम्र का एक कठोर दिखने वाला व्यक्ति था। उसके पूरे शरीर से हत्या के इरादे निकले और यहां तक कि परम स्वर्ग भी इस आदमी से डरता था। यह स्वाभाविक ही है। मैं बिग ब्रो मिंगशा का बहुमूल्य समय कैसे बर्बाद कर सकता हूं, साउथ वुल्फ ने सम्मानपूर्वक कहा। अंडरवर्ल्ड संगठन के भीतर अंडरवर्ल्ड गार्ड की स्थिति अपेक्षाकृत अधिक थी क्योंकि वे सभी अंडरवर्ल्ड की मुख्य ताकत थे। आमतौर पर अंडरवर्ल्ड गार्ड्स केवल गिल्ड लीडर या बड़ों की आज्ञा सुनते थे। जहां तक यंग मास्टर अथर्व की बात है, हालांकि वह संगठन में एक बुजुर्ग भी नहीं थे। अंडरवर्ल्ड में अपनी स्थिति थोड़ी खास होने के कारण ही वह अंडरवर्ल्ड गार्ड्स को लामबंद कर सका। अगर कोई और होता तो अंडरवर्ल्ड गार्ड्स उन पर कोई ध्यान नहीं देते। कहीं और अथर्व पहले ही टाउन हॉल में जा चुका था। सर, आज मैं आपकी किस प्रकार सेवा कर सकता हूँ? एक खूबसूरत महिला कार्यकर्ता ने आकर अथर्व से पूछा। मैं टेलीपोर्टेशन सर्कल का उपयोग करने की अनुमति को सक्रिय करना चाहता हूँ, अथर्व ने कहा। गॉड्स डोमेन में केवल जब कोई खिलाड़ी दस के स्तर पर पहुंच जाता है तो उसके पास टाउन हॉल में आने और टेलीपोर्टेशन गेट्स का उपयोग करने की योग्यता होती है।
आखिरकार टेलीपोर्टेशन गेट बेहद कीमती थे और उनके रखरखाव के लिए बहुत सारे संसाधनों की आवश्यकता थी। न सिर्फ कोई उनका इस्तेमाल कर सकता था। मैं समझता हूं, कृपया मेरा पीछा करें। इसके बाद अथर्व टाउन हॉल के फ्रंट डेस्क पर पहुंचे। सभी आवश्यक प्रक्रियाओं से निपटने के बाद उन्होंने एक नया पहचान पत्र प्राप्त किया। इसके साथ वह टेलीपोर्टेशन गेट का स्वतंत्र रूप से उपयोग कर सकता था। हालांकि उसे हर बार इसका इस्तेमाल करने पर शुल्क देना होगा। आमतौर पर जब एक कस्बे से एक शहर में टेलीपोर्ट किया जाता है तो शुल्क एक चांदी का सिक्का होता था। इस बीच शहरों के बीच टेलीपोर्टेशन थोड़ा अधिक महंगा था और शुल्क दूरी के आधार पर बदल जाएगा। व्हाइट रिवर सिटी से निकटतम शहरों में से एक को टेलीपोर्ट करने में कम से कम 20 चांदी के सिक्के खर्च होते हैं। इस बीच व्हाइट रिवर सिटी से राजधानी शहर स्टारमून सिटी को टेलीपोर्ट करने में लगभग एक सोने का सिक्का खर्च होता है। नतीजतन शहरों के बीच यात्रा करने के लिए औसत खिलाड़ियों के पास इन टेलीपोर्टेशन गेट्स का उपयोग करने का कोई तरीका नहीं था। इस प्रकार औसत खिलाड़ी आमतौर पर लेवल अप करने के लिए अपने शहरों के परिवेश में ही रहेंगे। वे पीसने या खोज करने के लिए दूसरे शहरों में नहीं जाते थे। बेशक वे दूसरे शहरों तक पैदल भी जा सकते थे। बस इतनी दूरी पार करने के लिए उन्हें कम से कम कुछ दिन दौड़ने की जरूरत होगी। अथर्व जब रेड लीफ टाउन के टेलीपोर्टेशन हॉल में पहुंचे तो वह जगह खिलाड़ियों से खाली थी। एक सौ लेवल के कुछ एलीट गार्ड इधर उधर भटक रहे थे। वास्तव में अथर्व मूल रूप से इतनी जल्दी व्हाइट रिवर सिटी जाने का इरादा नहीं रखता था। हालांकि हंगामे के बाद अस्थिर तबाही हुई, उसकी मुसीबतें बड़ी और बड़ी होती गईं। भविष्य में अपने गिल्ड को विकसित करने के लिए वह केवल अपनी योजनाओं में तेजी ला सकता था और अब कार्रवाई कर सकता था। साहसी, आपको टेलीपोर्टेशन गेट का उपयोग करने के लिए एक चांदी का सिक्का देना होगा। टेलीपोर्टेशन गेट की रखवाली करने वाले जादूगर ने अथर्व को सूचित किया। अथर्व ने टेलीपोर्टेशन गेट तक चलते हुए बिना किसी हिचकिचाहट के फीस का भुगतान किया। शुआ। रेड लीफ टाउन के टेलीपोर्टेशन हॉल से अथर्व गायब हो गया। उसी समय पूरे स्टारमून किंगडम में एक अधिसूचना सुनाई दी। Starmoon kingdom region system announcement. Starmoon kingdom में किसी शहर में पहुंचने वाला पहला खिलाड़ी बनने के लिए ये अथर्व को बधाई। व्हाइट रिवर सिटी में 20 प्रतिष्ठा अंक और व्हाइट रिवर सिटी के मानद नागरिक का खिताब। इस नोटिस की उपस्थिति ने तुरंत स्टारमून किंगडम के सभी खिलाड़ियों को झकझोर कर रख दिया। वर्तमान में मार्शल यूनियन के खिलाड़ियों ने क्लियर वाटर टाउन की ओर कूच किया। Clear water town red leaf town का निकटतम शहर था और वहां खिलाड़ियों का आधार लगभग पांच से छह हजार था। हाँ हाँ हाँ। हालांकि हमें अपने संचालन के आधार को स्थानांतरित करने में भारी नुकसान उठाना पड़ेगा, हम फिर से शुरू कर सकते हैं। हालांकि ये अथर्व, तुम्हारी प्रतिष्ठा बर्बाद हो गई है। अभी हर कोई आपकी निंदा कर रहा है। मैं वास्तव में देखना चाहता हूं कि आप भगवान के डोमेन में कैसे घुलने मिलने जा रहे हैं और अब कौन आपकी टीम में शामिल होने की हिम्मत करेगा। अस्थिर विनाश मदद नहीं कर सकता था, लेकिन जब उसने फॉरम पोस्ट पढ़ा तो वह हंस पड़ा। मूल रूप से मार्शल यूनियन के अन्य लोगों ने दूसरे शहर में जाने पर उदास महसूस किया।
हालाँकि अथर्व की प्रसिद्धि को पूरी तरह बर्बाद होते देखने के बाद उनके मूड में बहुत सुधार हुआ। Starmoon kingdom region system announcement, Starmoon kingdom में किसी शहर में पहुँचने वाला पहला खिलाड़ी बनने के लिए ये अथर्व को बधाई। व्हाइट रिवर सिटी में 20 प्रतिष्ठा अंक और व्हाइट रिवर सिटी के मानद नागरिक का खिताब। यह क्या है? इस प्रणाली की घोषणा को सुनकर अस्थिर विनाश तुरंत जम गया, चौंक गया। उसके होश में आने से पहले पांच से छह सेकंड बीत गए और सवालों ने तुरंत उसके दिमाग को भर दिया। अथर्व इतनी जल्दी दसवीं कक्षा में कैसे पहुंच गया? ई एक्स पी को लेवल नौ से लेवल दस तक जाने की आवश्यकता कई गुना थी। ई एक्स पी को लेवल आठ से लेवल नौ तक जाने की जरूरत थी। यहां तक कि पहले दर्जे के गिल्ड के ऊपरी सोपानकों के लिए सबसे स्वर्ग विरोधी केवल सत्तर परसेंट या तो अभी स्तर नौ का। फिर भी अथर्व पहले ही दसवीं कक्षा तक पहुंच चुका था। इसका मतलब यह भी था कि अथर्व को घेरने से पहले वह लेवल दस तक पहुंच चुका था। एक स्वतंत्र खिलाड़ी के संबंध में इतनी समतल गति अकल्पनीय थी। बॉस अस्थिर अच्छा नहीं। ये अथर्व के बारे में एक नई पोस्ट मंचों पर दिखाई दी है और यह ये अथर्व के लिए सभी प्रकार की श्रद्धा और समर्थन से भरी हुई है। अस्थिर तबाही ने जल्दबाजी में आधिकारिक मंच खोल दिए। इस समय उनके अधीनस्थ पद का उल्लेख पहले से ही मंच पर शीर्ष स्थान पर था, जिसका शीर्षक था व्हाइट रिवर सिटी में नंबर एक खिलाड़ी। तत्काल पोस्ट की लोकप्रियता उस पोस्ट को पार कर गई जिसे अस्थिर तबाही ने पहले प्रस्तुत किया था। इस पोस्ट में अथर्व की व्हाइट रिवर सिटी में नंबर एक खिलाड़ी बनने की उपलब्धि के अलावा अन्य कई उपलब्धियों का भी उल्लेख किया गया था। अथर्व द्वारा मार्शल यूनियन के सैकड़ों खिलाड़ियों का नरसंहार करने का फुटेज भी अपलोड किया गया था। फुटेज में अथर्व ने करीब सौ खिलाड़ियों को खुद मारा था, जबकि वहां मौजूद मार्शल यूनियन के सैकड़ों खिलाड़ियों को उसने डरा दिया था। अथर्व की दबंग हरकतों के कारण कई खिलाड़ी उसकी पूजा करने लगे थे। हालांकि फुटेज केवल कुछ ही सेकंड तक चला, फिर भी इसे सौ से अधिक बार देखने के बाद भी कोई इससे नहीं थकेगा। अथर्व की बिजली की गति से चकमा देने की तकनीक और युद्ध की तकनीक विशेष रूप से देखने और सीखने लायक थी। पहले कुछ लोगों ने अथर्व के बारे में कटु शब्द लिखे थे, जिसमें कहा गया था कि उसने फुटेज को संपादित किया है और यह असंभव है कि वह इतना शक्तिशाली हो सकता है। उन्होंने यह भी तर्क दिया कि अथर्व केवल एक पीठ में छुरा घोंपने वाला देशद्रोही हरामी था कि रिश्तों को तोड़ते समय भी वह कितनी दूर तक जा सकता है, इसकी एक सीमा होनी चाहिए। इन लोगों ने दूसरों को ऐसी चालों में न आने की चेतावनी दी, यह दावा करते हुए कि अथर्व जैसे लोग प्रशंसा के पात्र नहीं हैं। हालांकि बहुत जल्दी लोग खड़े होकर अथर्व के लिए बोलने लगे। इन सभी लोगों ने पूरी घटना को व्यक्तिगत रूप से देखा था और दूसरों की तुलना में अधिक जानकारी जानते थे। इसके अलावा गॉड्स डोमेन में रिकॉर्ड किए गए वीडियो को फोटोशॉप नहीं किया जा सकता था, क्योंकि ये वीडियो मैन गॉड सिस्टम की देखरेख में थे। इस प्रकार कानून ने रिकॉर्ड किए गए वीडियो और भगवान के डोमेन में हस्ताक्षरित अनुबंधों दोनों को स्वीकार किया। अथर्व को बदनाम करने वाले तुरंत चुप हो गए, क्योंकि वे जानते थे कि अगर वे बिना सोचे समझे परेशान करते रहेंगे तो वे केवल एक मजाक बनकर रह जाएंगे।
साथ ही मामले की सच्चाई समझाने वाले बहुत से लोग लकड़ी के काम से बाहर आ गए। ये बेवकूफ़ केवल दूसरों को बदनाम करते हैं क्योंकि वे दूसरों को बेहतर जीवन जीने में बर्दाश्त नहीं कर सकते। मैं रेड लीफ टाउन का खिलाड़ी हूँ और मैंने इस घटना को बहुत स्पष्ट रूप से देखा। यहाँ तक कि मार्शल यूनियन भी ये अथर्व के सामने बेबस थी। क्या आपको लगता है कि उसे उस कूड़ेदान की मदद की आवश्यकता होगी? वे हारे हुए लोग थे जिन्होंने ये अथर्व की पेशकश की थी और उन्होंने ये अथर्व की बदनामी सिर्फ़ इसलिए की क्योंकि वे मार्शल यूनियन से बदला लेने से डरते थे। मैंने भी इसके बारे में सुना है। समाज के मैल हैं ऐसे लोग। मार्शल यूनियन के प्रतिशोध से बचने के लिए वे अपने दल के नेता को मारने तक को तैयार थे। इस बीच ये अथर्व ने उन सभी को मार डाला क्योंकि वह बस बैठकर देख नहीं सकता था। अब न केवल इन लोगों को अपने किए पर पश्चाताप नहीं हुआ है, बल्कि उन्होंने ये अथर्व को दोष देने की भी पहल की है। वे बहुत ही घृणित हैं। हाँ हाँ हाँ। उन लोगों के मुँह पर एक जोरदार तमाचा पड़ा। ये अथर्व मार्शल यूनियन के सैकड़ों खिलाड़ियों को विराम देकर डरा सकता है। क्या आप लोग वास्तव में सोचते हैं कि आप एक ईश्वर रैंक वाले विशेषज्ञ के साथी बनने के लायक हैं? तुम्हें यह कहने की भी हिम्मत है कि तुमने ये अथर्व की मदद की। क्या आपका द्वितीय श्रेणी का सिंड्रोम लाइलाज है? तुम लोग नहीं जानते कि ये अथर्व कितना कमाल का है। उसकी ओर से बस एक शब्द और अभी रेड लीफ टाउन से सभी मार्शल यूनियन को हटाया जा रहा है। अब आपको मार्शल यूनियन का एक भी खिलाड़ी सड़कों पर खड़ा नहीं मिलेगा। ये अथर्व बहुत कमाल का है। एक भगवान रैंक वाले विशेषज्ञ की अपेक्षा के अनुसार, जब भगवान चेहरे पर थप्पड़ मारते हैं तो उन सभी नफरत करने वालों को खुद को खारिज करना होगा। पोस्ट के जवाब पड़ते ही अनस्टेबल डेस्टेशन तुरंत हक्का बक्का रह गया। वह बड़ी मुश्किलों के बाद ही अथर्व को बदनाम करने में कामयाब हुआ था। फिर भी अंत में एक शब्द भी कहे बिना अथर्व एक सिस्टम घोषणा का उपयोग करके ठीक हो गया था। उन्होंने न केवल समस्या का समाधान किया, बल्कि उन्होंने अपनी प्रसिद्धि को और अधिक ऊंचाइयों तक बढ़ाया। फायर डांस के साथियों के लिए जब उन्होंने सिस्टम की घोषणा और फॉरम पोस्ट को देखा तो उनके भाव बेहद बदसूरत हो गए, यहाँ तक कि उनकी आते भी पछतावे से हरी हो गईं। उन्हें अंदाजा नहीं था कि अथर्व वास्तव में इतना शक्तिशाली है। कितना अच्छा होता अगर उस समय वे फायर डांस के साथ अथर्व की टीम में शामिल होते। इसके बजाय वे अब दूसरों के द्वारा तिरस्कृत और मौखिक रूप से दुर्व्यवहार किए गए थे। इसके अलावा अथर्व के हाथों उनकी मृत्यु के कारण वे एक और स्तर खो चुके थे। वे अब औसत खिलाड़ियों से तुलना भी नहीं कर सकते थे। उस समय उन्होंने केवल मार्शल यूनियन के प्रतिशोध से बचने के लिए इस तरह से काम किया। हालाँकि अंत में मार्शल यूनियन को रेड लीफ टाउन से हटा दिया गया था, इसलिए वे पहले स्थान पर उनके खिलाफ जवाबी कार्रवाई नहीं कर पाएँगे। इस तरह के अंत ने उन्हें खाली और खोया हुआ महसूस कराया। आखिर उन्होंने ऐसा रास्ता क्यों चुना? इस बीच यह सिर्फ़ अस्थिर विनाश ही नहीं था जो इस विकास से हैरान था। अंडरवर्ल्ड की तरफ़ साउथ वुल्फ और अंडरवर्ल्ड गार्ड्स दोनों ही इस खबर से स्तब्ध थे। क्या ये ये अथर्व की समतल करने की गति कुछ ज़्यादा ही तेज नहीं थी? साउथ वुल्फ ने गुस्से में लगभग खून उगल दिया। अब जबकि अथर्व ने शहर में प्रवेश कर लिया था, उसकी पिछली विस्तृत योजना व्यर्थ थी, उसे फिर से शुरू से शुरू करने की ज़रूरत थी।
जब जेंटल स्नो, जो वर्तमान में स्तर दस राक्षस क्षेत्र में थी, को इस खबर का पता चला तो वह कुछ समय के लिए गहरी सोच में पड़ गई। मैंने वास्तव में उसे कम आंका। हालाँकि मेरा स्तर पहले से ही काफी ऊँचा है, फिर भी मुझे स्तर दस तक पहुँचने से पहले पाँच से छह घंटे तक पीसना पड़ता है। इन पाँच से छह घंटों के दौरान ये अथर्व व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने के बाद भी हमारे स्तरों में अंतर को बहुत अच्छी तरह से चौड़ा कर सकता है। कोमल हिम फूट फूट कर हंसे। हर कोई जानता था कि सभी आभासी वास्तविकता खेलों में एक समान बिंदु होता है, उपलब्ध संसाधन सीमित थे। हर क्षेत्र में केवल इतने ही लेवलिंग संसाधन उपलब्ध थे। निस्संदेह किसी व्यक्ति के पास जितने अधिक संसाधन होंगे, उसकी समतलीकरण और विकास की गति उतनी ही अधिक होगी। जहाँ तक शहर में उपलब्ध संसाधनों की बात है, निस्संदेह जो पहले शहर में प्रवेश करता था वह जितना अधिक संसाधन प्राप्त कर सकता था। एक शहर में बहुत सारे उच्चस्तरीय अन्वेषण थे। टेलीपोर्टेशन गेट्स के अस्तित्व ने लेवलिंग क्षेत्रों में तेजी से यात्रा करने में भी सक्षम बनाया। इसलिए दूसरों से पहले शहर में प्रवेश करके समतल करने के लिए सबसे अच्छे क्षेत्रों पर जल्दी से एकाधिकार किया जा सकता है। शहर में बिकने वाले औजार और सामान भी सीमित थे। टीम के त्वरित विकास के लिए ये आइटम बहुत मददगार होंगे। पाँच से छह घंटे के इस अंतराल से अथर्व को शहर में बहुत कुछ करने का मौका मिल जाता। जब तक हम व्हाइट रिवर सिटी तक पहुंचते हैं, सबसे अधिक संभावना है हमें एक बार फिर से उनके साथ सहयोग के मामलों पर चर्चा करनी होगी। जेंटल स्नो ने एक असहाय मुस्कान प्रकट की। वास्तव में जेंटल स्नो अकेली व्यक्ति नहीं थी जो अथर्व के साथ सहयोग के मामलों पर चर्चा करना चाहती थी। व्हाइट रिवर सिटी के आसपास के विभिन्न बड़े संघों ने भी अथर्व से संपर्क करने की सख्त कोशिश की। वे सभी अथर्व को अपनी कमान में भर्ती करना चाहते थे। जहां तक व्हाइट रिवर सिटी के बाहर के संघों की बात है, उन सभी में अथर्व के प्रति एक जिज्ञासा विकसित हुई। एक स्वतंत्र खिलाड़ी वास्तव में स्तर दस तक पहुंचने वाला पहला खिलाड़ी था। यह एक अविश्वसनीय उपलब्धि थी। अगर अथर्व किसी बड़े गिल्ड के कोई महान चरित्र होते तो शायद उन्होंने इस मामले में ज्यादा नहीं सोचा होता। हालांकि यह मामला नहीं था। विभिन्न गिल्डों के ऊपरी सोपानकों में कुलीन खिलाड़ियों का एक समूह था जो उन्हें पीसने वाले राक्षसों के साथ सहायता करता था। इस प्रकार उनकी स्तरीय दक्षता अन्य खिलाड़ियों की तुलना में बहुत अधिक थी। हालांकि सभी बाधाओं के बावजूद शहर में प्रवेश करने वाला पहला व्यक्ति एक स्वतंत्र खिलाड़ी था। यह उन्हें कैसे झटका नहीं दे सकता था। उसी समय व्हाइट रिवर सिटी में अथर्व के प्रवेश ने वहां मौजूद कई संघों के लिए खतरे की घंटी बजा दी थी। किसी ने पहले ही एक शहर में अपना विकास शुरू कर दिया था। अगर वे अपने पांव घसीटते रहे तो यह उनके भविष्य के लिए एक बड़ा खतरा बन जाएगा। समतल करने की अपनी गति बढ़ाने के लिए उन सभी ने वेटस्टोन बनाने पर ध्यान केंद्रित किया। उन्होंने भारी मात्रा में हार्ड स्टोन्स खरीदे, जिससे हार्ड स्टोन्स की कीमत एक बार फिर बढ़ गई। हालांकि ये सभी बड़े गिल्ड इस बात से अनजान थे कि उनकी हरकतें ठीक वैसी ही थीं जैसी अथर्व ने योजना बनाई थी। White River City Star Moon Kingdom के पांच प्रमुख शहरों में से एक। दूर से ही पूरे शहर में ऊंची ऊंची इमारतें दिखाई दे रही थीं। यह एक ऐसा दृश्य था जिसकी तुलना कोई भी शहर कभी नहीं कर सकता था। बस शहर के भीतर रहने वाले एनपीसी की संख्या एक लाख से अधिक हो गई। इसके अलावा शहर अपनी दीवारों के भीतर दो मिलियन से अधिक खिलाड़ी रख सकता है।
यह एक ऐसा दृश्य था जिस पर कब्जा करने के लिए कई संघ लड़ेंगे। इस समय अथर्व व्हाइट रिवर सिटी की मुख्य सड़क पर चल रहा था। व्हाइट रिवर सिटी में आने से पहले अथर्व ने दानव मास्क का उपयोग करके अपना नाम साफ कर लिया था, इसलिए वह शहर के पहरेदारों से नहीं डरता था। किसी भी मामले में वह विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त रईस था। यहाँ तक कि अगर वह व्हाइट रिवर सिटी में लाल नाम से प्रवेश करता है तो भी उसे किसी बड़ी चुनौती का सामना नहीं करना पड़ेगा। केवल कुछ एनपीसी लाल खिलाड़ियों से निपटने के लिए अनिच्छुक थे, अथर्व को किसी भी उच्चस्तरीय खोज को स्वीकार करने से रोकते थे, इसलिए उन्होंने अपना नाम साफ करने का विकल्प चुना। आइए अब सिटी हॉल पर एक नजर डालते हैं। अथर्व ने एक फीकी मुस्कान दिखाई। उन्होंने स्टोनहैमर टाउन के मेयर ब्लैक बियर्ड से प्राप्त अनुशंसा पत्र को निकाला। यह पत्र उन वस्तुओं में से एक था जिसे वह white river city Starmoon kingdom में पांचवां सबसे अधिक आबादी वाला शहर बनने के लिए पूंजी के रूप में उपयोग करेगा। हालांकि यह ब्लैकविंग सिटी की तुलना में अविश्वसनीय रूप से छोटा था, अगर कोई पूरे शहर को पूरी तरह से एक्सप्लोर करना चाहता है तो उसे कम से कम कई दिनों की आवश्यकता होगी। व्हाइट रिवर सिटी का टेलीपोर्टेशन हॉल शहर के दक्षिण पश्चिम की ओर स्थित था। यह शहर के प्रवेश द्वार के अपेक्षाकृत करीब था। इस बीच व्यापार क्षेत्र में व्हाइट रिवर प्लाजा द्वारा सिटी हॉल शहर के ठीक मध्य में स्थित था। व्हाइट रिवर सिटी को एक शहर माना जाता था क्योंकि इसका प्रशासन एक कस्बे की तुलना में कहीं अधिक सख्त था। साथ ही यह काफी सक्रिय भी रहा। कई सौ नगरों का केंद्र बिंदु होने के कारण यहाँ और भी बहुत से व्यापारी थे। मुख्य सड़क के दोनों ओर आसानी से विभिन्न वस्तुओं की दुकानें, बार, रेस्तरां, फलों के स्टोर, कपड़ों के स्टोर, चमड़े के कपड़ों के स्टोर, कवच स्टोर, जादू स्टोर, कीमिया वर्कशॉप, लोहार और बहुत कुछ मिल सकता है। शहर में खिलाड़ियों को अपना स्टॉल लगाने की अनुमति नहीं थी। यदि वे अपना सामान बेचना चाहते थे तो उन्हें एक दुकान खरीदनी पड़ती थी। हालांकि शहर में एक निजी दुकान खरीदना बेहद महंगा था, आम खिलाड़ी खुद से दुकान नहीं खरीद सकते थे। इतना ही नहीं, कोई खिलाड़ी दुकान भी खरीद सकता था। खिलाड़ियों को ऐसा करने में सक्षम होने से पहले प्रतिष्ठा अंक की एक निश्चित राशि की आवश्यकता होती है और दुकानों के स्थान जो वे खरीद सकते हैं उनकी स्थिति पर निर्भर करता है। हालांकि इसका मतलब यह नहीं था कि खिलाड़ियों के पास अपना सामान बेचने का कोई मौका नहीं था। पहला तरीका जो खिलाड़ी अपनी दुकानों को खरीदने के अलावा नीलामी हाउस में लगा सकते थे। व्हाइट रिवर सिटी का नीलामी घर बेहद समृद्ध था क्योंकि यह कम आबादी वाले निकटतम आठ शहरों से जुड़ा था। जब तक खिलाड़ियों ने नीलामी के लिए अपनी वस्तुओं को रखा, तब तक अन्य आठ शहरों के खिलाड़ी उन तक पहुंच सकते थे। हालांकि नीलामी हाउस ने उनकी सेवाओं के लिए असाधारण शुल्क लिया। पंजीकरण शुल्क किसी वस्तु के विक्रय मूल्य और उस अवधि पर निर्भर करता है जिसके लिए मालिक नीलामी करना चाहता है। आइटम बेचे जाने के बाद आठ परसेंट नीलामी शुल्क भी था। अगर खिलाड़ियों ने नीलामी हाउस में एक आइटम बेचा, कुल मिलाकर उन्हें फीस में आइटम के मूल्य का पंद्रह परसेंट भुगतान करना होगा। यह कम से कम सार्थक नहीं था। एक शहर के नीलामी घर में बिकने वाली चीजें बेहद महंगी थीं। कुछ छोटी वस्तुएं नीलाम करने लायक भी नहीं थीं। दूसरी विधि के रूप में व्हाइट रिवर सिटी के प्लाजा में हर तीन दिन में एक बार बड़े पैमाने पर बाजार होगा। खिलाड़ियों को केवल एक छोटे से शुल्क का भुगतान करने की आवश्यकता होती है और वे अपनी वस्तुओं को बेचने के लिए अपना स्टॉल लगा सकते हैं।
यह तरीका स्वतंत्र खिलाड़ियों के लिए बहुत उपयुक्त है। दुर्भाग्यपूर्ण पहलू यह था कि बाजार हर तीन दिन में केवल एक बार होता था। इसके अलावा बाजार रात में शुरू हुआ और केवल दस घंटे तक चला। पीसने और रोमांच में रुचि नहीं रखने वाले खिलाड़ियों के लिए फिर भी भगवान के डोमेन के भीतर विकास की इच्छा रखते हुए एक शहर में अपनी दुकानें खोलना अत्यंत महत्वपूर्ण था। केवल एक दुकान के साथ ही खिलाड़ी एक दिन में 48 घंटे कारोबार कर सकते थे। इसके अलावा गॉड्स डोमेन के विकास के साथ व्हाइट रिवर सिटी में एक दुकान खोलने से जो पैसा कमाया जा सकता है, वह वास्तविक जीवन में एक दुकान खोलने की कमाई को टक्कर दे सकता है। अथर्व के पिछले जीवन में ऐसे बहुत से खिलाड़ी थे जो राक्षसों को पीसकर समतल करने से प्रभावित नहीं हुए थे। इसके बजाय इन खिलाड़ियों ने एक दुकान खरीदने के लिए अपना सारा प्रयास खर्च कर दिया। हालांकि उनकी दुकानों के स्थान बहुत निर्जन थे, फिर भी उन्होंने जो पैसा कमाया वह वास्तविक जीवन में उनके रहने के खर्चों को पूरा करने के लिए पर्याप्त था और साथ ही साथ बहुत कुछ बचा भी। अथर्व घोड़ागाड़ी पर सवार होकर सिटी हॉल की ओर गया। रेड लीफ टाउन में टाउन हॉल की तुलना में व्हाइट रिवर सिटी में सिटी हॉल कहीं अधिक शानदार दृश्य था। इमारत में कुल दस मंजिलें थीं और इसके द्वारा कवर किया गया क्षेत्र लगभग एक फुटबॉल मैदान के आकार का था। भवन के प्रवेश द्वार पर 20 से अधिक गैरिसन शूरवीर खड़े पहरेदार थे। ये गार्ड सभी लेवल 150 एलीट थे। गैरिसन का कप्तान लेवल 160 टियर दो नाइट था। अपनी ताकत से वह एक पूरे शहर को आसानी से तबाह कर सकता था। इसके अलावा व्हाइट रिवर सिटी जैसे बड़े शहर के लिए दो से तीन टियर चार वर्ग के एनपीसी पहरे पर होंगे। शक्तिशाली राक्षस और काली शक्तियां इसके निकट आने का साहस नहीं कर सकते थे। जैसे ही अथर्व ने सिटी हॉल में कदम रखा, एक सुंदर सुंदरी उसकी ओर चल पड़ी। आदरणीय महोदय, क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ? जैसे ही उसने पूछा, सुंदर कर्मचारी ने अपनी गुड़िया जैसी आंखों की झपकियां ली। मैं मजिस्ट्रेट लॉर्ड वीसमैन से मिलना चाहता हूँ। मेरे पास ब्लैक बियर्ड का परिचय पत्र है, अथर्व ने अपना डेमन हंटर शीर्षक प्रदर्शित करते हुए कहा। कॉमन्स को व्हाइट रिवर सिटी के मजिस्ट्रेट वीसमैन से मिलने का कोई अधिकार नहीं था, क्योंकि ऐसा करने के लिए किसी को पर्याप्त स्थिति की आवश्यकता थी। आखिरकार एक मजिस्ट्रेट महापौर के बराबर था और मजिस्ट्रेट वीसमैन ने व्हाइट रिवर सिटी में सभी सैन्य और राजनीतिक शक्ति को नियंत्रित किया। यदि कोई उसके साथ बात करना चाहता है तो उसे कम से कम व्हाइट रिवर सिटी का कुलीन होना चाहिए। हालांकि व्हाइट रिवर सिटी में अथर्व की प्रतिष्ठा एक कुलीन से बहुत दूर थी। वह केवल एक दानव शिकारी के रूप में अपनी पहचान बता सकता था। तो यह भगवान दानव हंटर है। मजिस्ट्रेट वीसमैन वर्तमान में सार्वजनिक मामलों में व्यस्त हैं। मेरे भगवान को उपलब्ध होने से पहले कुछ समय इंतजार करना होगा। यदि आप जल्दी में नहीं हैं तो आप लाउंज में प्रतीक्षा कर सकते हैं और मैं लॉर्ड वीसमैन को आपके आगमन की सूचना दूंगा। सुंदर कर्मचारी ने अथर्व का शीर्षक देखकर सम्मान दिखाया। एक रईस एक अस्तित्व नहीं था, उसके जैसे सामान्य लोग भड़काने का जोखिम उठा सकते थे, भले ही उसने राज्य के लिए काम किया हो। हाँ, कृपया उसे मेरे लिए सूचित करें, अथर्व ने सिर हिलाया। फिर वह सिटी हॉल के लाउंज की ओर भटक गया। खाली लाउंज में बैठे और कुछ बेहतर करने के लिए नहीं, अथर्व ने अपने सिस्टम संचार को वापस चालू कर दिया। डी डी डी। पहले रुकावट से बचने के लिए अथर्व ने जानबूझकर सिस्टम संचार कार्य को बंद कर दिया था। कोई उससे इस तरह संपर्क नहीं कर सकता था।
हालाँकि जिस क्षण उन्होंने इसे वापस चालू किया, उन्होंने पाया कि सैकड़ों संचार अनुरोध उनकी स्वीकृति के लिए लंबित हैं। अथर्व इनमें से कई खिलाड़ियों से परिचित था। उनमें से अधिकांश व्हाइट रिवर सिटी में स्थित बड़े संघों के ऊपरी सोपानक थे। कुछ गिल्ड के उपनेता या बुज़ुर्ग भी थे। बेशक स्टैबिंग हार्ट और जेंटल स्नो इस सूची के अपवाद नहीं थे। आखिरकार दूसरों से आगे व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने का लाभ अनदेखा करने के लिए बहुत प्रभावशाली था। व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने से पहले सर्वोत्तम समतल मैदान और कृषि संसाधनों के सर्वोत्तम स्थान जैसी जानकारी सभी के लिए एक बड़ा रहस्य थी। शहर में प्रवेश किए बिना कोई भी शहर में उपलब्ध खोजों और खिलाड़ियों पर लगाए गए शहर के कानूनों के बारे में कोई जानकारी प्राप्त नहीं कर सका। एक गिल्ड के लिए दूसरों के सामने ऐसी जानकारी प्राप्त करना एक बड़ा वरदान था। वे सबसे अच्छे लेवलिंग स्पॉट पर कब्जा कर सकते हैं और दूसरों से एक कदम आगे उच्च स्तरीय खोज प्राप्त कर सकते हैं। वे दैनिक और साप्ताहिक सीमित वस्तुओं को खरीद सकते थे और जड़ी बूटियों, अयस्कों और ऐसे संसाधनों को दूसरों से पहले इकट्ठा कर सकते थे। गिल्ड इस जानकारी के लिए सबसे अधिक उत्सुक थे क्योंकि इससे उन्हें अपने प्रतिस्पर्धियों से आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। विशेष रूप से अब जब ये गिल्ड स्तर 10 और व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने की क्षमता के करीब पहुँच गए हैं। यदि वे पहले से यह जानकारी प्राप्त कर लेते तो वे जल्दी से नए वातावरण के अनुकूल हो सकते थे और आत्मविश्वास के साथ संसाधनों को इकट्ठा करने के लिए बाहर जा सकते थे। उन्हें यह जानकारी एकत्र करने में समय बर्बाद करने की आवश्यकता नहीं होगी। वे बचाए गए समय का उपयोग अन्य शहरों में विकसित हो रही अन्य मंडलियों से आगे निकलने के लिए भी कर सकते थे। इतने सारे फायदों के साथ ये संघ अथर्व के चंगुल से नहीं फिसलेंगे। वे उससे संपर्क करने का एक तरीका खोज लेंगे। दुर्भाग्य से उनके प्रयासों के परिणामों ने उन सभी को चकित कर दिया। उन्होंने यह नहीं सोचा था कि अथर्व संचार के सभी रूपों को बंद कर देगा, जिससे उनके पास उनसे संपर्क करने का कोई रास्ता नहीं बचेगा। उनके पास एकमात्र विकल्प अथर्व संदेश छोड़ना था। नतीजतन हज़ारों संदेश अथर्व के मेलबॉक्स में भर गए। यदि वह उन सभी को पढ़ता है तो उसे कम से कम चार से पांच घंटे खर्च करने होंगे। हालाँकि चूँकि अथर्व के पास अभी करने के लिए बेहतर कुछ नहीं था, इसलिए उन्होंने गिल्ड्स द्वारा भेजे गए संदेशों को संपर्क करने लायक देखा। आखिर वह एक स्वतंत्र खिलाड़ी थे। यदि वह कोई सूचना भी नहीं बेचता तो वह केवल शत्रु प्राप्त करता। अपनी वर्तमान ताकत और प्रभाव के साथ ऐसा करने से वह केवल त्रासदी में ही समाप्त होगा। इसलिए वह व्यापार करने के लिए कुछ का चयन करेगा। स्वाभाविक रूप से स्टैबिंग हार्ट और जेंटल स्नो उनके व्यापारिक भागीदारों की सूची में थे। अथर्व पहले से ही उनके दोस्त थे, चाहे वह उन्हें कैसे भी देखें। वह उन्हें कम कीमत पर जानकारी बेचता था। हालाँकि यह अन्य गिल्डों के लिए एक अलग कहानी थी। अथर्व को इस बात पर भी विचार करना था कि वह कौन सी जानकारी बेचेगा। आखिरकार वह व्हाइट रिवर सिटी को अपने पिछवाड़े की तरह जानता था। हालाँकि उसके पास वह सारी जानकारी बेचने का कोई तरीका नहीं था जिसे वह जानता था। उसे यह विचार करने की आवश्यकता थी कि वह कौन सी जानकारी बेच सकता है।
इस जानकारी में इन गिल्डों को बहुत दिलचस्पी होनी चाहिए। वह इन गिल्डों को बहुत अधिक लाभ न देते हुए और अपने स्वयं के भविष्य में बाधा डालते हुए एक उच्च कीमत वसूल कर सकता था। इस फैसले से अथर्व को माइग्रेन हो रहा था। अथर्व के व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने के कुछ ही समय बाद व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र के सभी खिलाड़ी पागल हो गए। विभिन्न बड़े संघों ने उसी तरह व्यवहार किया। वे सभी जल्दी से जल्दी व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने का इरादा रखते हुए पीसने और समतल करने के लिए टीमों का गठन करने लगे। हालाँकि वे जितने उच्च स्तर के राक्षस क्षेत्रों में पीसते थे, उतनी ही अधिक समस्याओं का सामना करना पड़ा। इस तथ्य का उल्लेख नहीं करते हुए कि अधिक खिलाड़ियों ने उच्च स्तरीय क्षेत्रों का पता लगाया, नहीं संघों की प्रतिस्पर्धा और एक दूसरे के साथ जूझने का मामला, हथियारों और उपकरणों के स्थायित्व का साधारण मामला पहले से ही इन विभिन्न बड़े संघों के लिए एक बड़ा सिरदर्द था। क्या उन्होंने अभी तक वेटस्टोन नहीं भेजे हैं? पूरी टीम का हथियार स्थायित्व लगभग अपनी सीमा पर है, स्टैबिंग हार्ट ने टीम चैट में कहा। एक रेंजर ने उत्तर दिया, उन्होंने मुझे अभी सूचित किया है कि जालसाजों ने एक नया बैच समाप्त कर दिया है और इसे हमारे रास्ते भेज रहे हैं। वे कितने भेज रहे हैं? छुरा घोंपते दिल ने पूछा। पाँच ढेर, कुल एक सौ वेटस्टोन, रेंजर ने नरम और परेशान स्वर में कहा। केवल एक सौ ही क्यों हैं? क्या हमने पाँच सौ से अधिक कठोर पत्थर नहीं खरीदे? छुरा घोंपते दिल की अभिव्यक्ति डूब गई, निहारना बेहद बदसूरत हो गई। उनकी कुलीन टीम में साठ से अधिक खिलाड़ी थे और वे सभी वर्तमान में एक स्तर दस राक्षस क्षेत्र में पीस रहे थे। प्रत्येक वेटस्टोन एक हथियार पर तीन से सात स्थायित्व अंक प्राप्त कर सकता है और एक सौ वेटस्टोन केवल एक घंटे या उससे अधिक समय तक चलेंगे। वे पहले ही सभी पाँच सौ का उपयोग कर चुके हैं। हम उन्हें थोक में खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमें कोई नहीं मिल रहा है। कई खिलाड़ी अपने हार्ड स्टोन्स को वेटस्टोन्स में बदलने के लिए केवल जालसाजों को भुगतान कर रहे हैं। हमने पहले ही अपने कई नए लोगों को डार्क मून वैली में हार्ड स्टोन्स के लिए पीसने के लिए भेज दिया है। हालाँकि गॉड्स डोमेन के अपग्रेड के बाद से हार्ड स्टोन्स की ड्रॉप रेट कम हो गई है। इसके अलावा हमने जिन 10 प्लस फोर्जर्स का पालन पोषण किया है, वे अभी केवल बेसिक फोर्जिंग अप्रेंटिस हैं। उनके पास वेटस्टोन बनाने की सफलता दर बहुत कम है। सफलता दर अधिक होगी यदि वे इंटरमीडिएट फोर्जिंग अप्रेंटिस थे। हमें इतने कठोर पत्थरों को बर्बाद नहीं करना पड़ेगा। हालाँकि फोर्जिंग में दक्षता में वृद्धि अभी बहुत धीमी है। अभी उनके पास इंटरमीडिएट फोर्जिंग अप्रेंटिस बनने के लिए पर्याप्त प्रवीणता अंक नहीं है। उसके समझाने पर रेंजर का चेहरा अजीब हो गया। कुछ समय के लिए फोर्जर्स और पोषण मेकर्स का पोषण उनके गिल्ड के लिए बहुत महत्वपूर्ण था। हालाँकि उन्हें उनमें निवेश करने के लिए पर्याप्त धन और संसाधन कहाँ से मिलेंगे? अभी तक लाइफस्टाइल के इन खिलाड़ियों ने गिल्ड को कोई फायदा नहीं पहुँचाया था। हाँ, छुरा घोंपते दिल ने एक गहरी आह भरी। अपने माथत की रिपोर्ट सुनते ही वह चिंतित हो गया। केवल अब उसे वास्तव में जालसाजों के महत्व का एहसास हुआ। हालाँकि उनके गिल्ड ने शुरुआती दौर से ही जालसाजों का पोषण करना शुरू कर दिया था, बहुत सारे संसाधन इकट्ठा किए और उनके विकास में बड़ी रकम का निवेश किया। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि एक जालसाज को पालना इतना कठिन होगा। अगर गिल्ड के पास अभी इंटरमीडिएट फोर्जिंग अप्रेंटिस होता तो वे वेटस्टोन्स के लिए इतने बेताब नहीं होते। मैं समझता हूँ। संभ्रांत टीम के सदस्यों को उन्हें किफायत से इस्तेमाल करने के लिए कहें।
राक्षसों के साथ उनके हथियारों के संपर्क को कम करने की कोशिश करें, इस तरह वे अपने हथियारों की क्षति को कम कर सकते हैं। इसके अलावा बाहरी सदस्यों को कठोर पत्थरों को इकट्ठा करने में और अधिक प्रयास करने के लिए कहें, स्टैबिंग हार्ट ने बेप्सी से कहा। वेटस्टोन्स की कमी ने हत्यारे के गठबंधन जैसे दूसरे दर्जे के शीर्ष गिल्ड को इतनी खराब स्थिति में छोड़ दिया था। बेशक यह उनके पास पैसा नहीं होने के कारण नहीं था, बल्कि सिर्फ इसलिए था क्योंकि वे कोई भी कठोर पत्थर नहीं खरीद सकते थे, वेटस्टोन का उल्लेख ही नहीं। यहां तक कि अगर इस समय वेटस्टोन का ढेर दस चांदी के सिक्कों के लिए बेचा जाता है तो स्टैबिंग हार्ट इसे खरीदने में संकोच नहीं करेगा। दुर्भाग्य से बाजार पर कोई नहीं मिला। हत्यारे का गठबंधन इस तरह की स्थिति का सामना करने वाला एकमात्र गिल्ड नहीं था। स्टारमून साम्राज्य के सभी संघों में वर्तमान में वेटस्टोन्स की तीव्र इच्छा थी। केवल वे व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र के भीतर स्थित संघों की तरह तनावपूर्ण नहीं थे। जिसके बारे में बोलते हुए व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में गिल्ड वर्तमान में एक हताश स्थिति में थे। उनके हथियारों का स्थायित्व बहुत जल्दी गिर गया, इसलिए वे लंबे समय तक युद्ध नहीं कर सके। हालांकि बिना हथियारों के वे कैसे युद्ध कर सकते थे? भले ही उनके पास इतने बड़े आकार का गिल्ड था, फिर भी कुछ दुर्लभ फोर्जर्स थे जो वेटस्टोन बना सकते थे। एक कस्बे में स्थित एक औसत गिल्ड में आमतौर पर लगभग तीस खिलाड़ियों की एक कुलीन टीम होती है जो उच्चस्तरीय राक्षस क्षेत्रों में पीसती है। व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में तीसरे दर्जे के गिल्ड के लिए उनके पास लगभग 500 से 600 खिलाड़ियों की कुलीन टीम थी, जबकि दूसरे दर्जे के गिल्ड में 1000 से अधिक और पहली दर के गिल्ड में 3000 से 4000 से अधिक खिलाड़ी थे। बेशक अभी भी स्वतंत्र खिलाड़ी थे। अभी पूरे व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में वेटस्टोन्स की मांग डराने वाली थी। हालांकि इन सभी संघों के स्तर 10 की ओर बढ़ने के कारण हार्ड स्टोन्स की कीमत एक बार फिर बढ़ गई। अभी एक सिल्वर बीस कॉपर्स के हार्ड स्टोन्स का प्रत्येक स्टैक बेचा जाता है। फिर भी इतनी अधिक कीमत के साथ भी व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में कई संघ अभी भी कुछ भी खरीदने में असफल रहे। White river city city hall. अनजाने में अथर्व को अपना इंतजार शुरू किए हुए आधे घंटे से अधिक समय बीत चुका था। इस आधे घंटे के दौरान अथर्व ने व्हाइट रिवर सिटी के बारे में सारी जानकारी ठीक करने में कामयाबी हासिल की। व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में गिल्ड के लिए जो कुछ भी नहीं जानते थे, यह जानकारी सोना थी। इस बीच अथर्व ने इस जानकारी को दो संस्करणों में व्यवस्थित किया था। एक सरलीकृत संस्करण था, दूसरा लग्जरी संस्करण था। खिलाड़ियों द्वारा सरलीकृत संस्करण को पढ़ने के बाद उन्हें केवल व्हाइट रिवर सिटी की एक मोटी समझ होगी। उदाहरण के लिए उन्हें पता होगा कि व्हाइट रिवर सिटी में हर तीन दिन में एक बार बड़े पैमाने पर बाजार लगता है। हालांकि सरलीकृत संस्करण संसाधन वितरण के विषय को स्पर्श नहीं करेगा। दूसरी ओर लग्जरी संस्करण इसका एक मोटा परिचय देगा। यह मालिक को बताएगा कि कौन से स्थान लेवलिंग के लिए कुछ वर्गों के अनुकूल थे और किन स्थानों पर किसी विशेष संसाधन और इस तरह की अधिक जानकारी होगी। यह वह जानकारी थी जिसकी बड़ी गिल्ड को सबसे ज्यादा जरूरत थी। मूल रूप से अथर्व इस जानकारी को व्यक्तिगत रूप से इन गिल्डों को बेचने का इरादा रखता था, इसे सोने के सिक्कों में परिवर्तित कर देता था। हालांकि इन कार्यों को करना बहुत कठिन था। इसके अलावा अथर्व के पास अभी सोने के सिक्कों की नहीं बल्कि क्रेडिट की कमी है।
कुछ सावधानीपूर्वक विचार करने के बाद अथर्व ने अंतः आधिकारिक मंचों के माध्यम से जानकारी बेचने का निर्णय लिया। वह क्रेडिट में व्यापार करेगा। सरलीकृत संस्करण स्वतंत्र खिलाड़ियों को लक्षित करेगा, जबकि लग्जरी संस्करण गिल्ड्स को लक्षित करेगा। अथर्व ने सरलीकृत संस्करण को 300 क्रेडिट में बेचा। यदि खिलाड़ियों के पास सरलीकृत संस्करण है तो यह शहर की गाइडबुक खरीदने के बराबर होगा। कम से कम शहर में प्रवेश करने के बाद एक भी बात जाने बिना खिलाड़ियों को पूरी तरह से नुकसान नहीं होगा। लग्जरी संस्करण के लिए अथर्व ने इसे बीस हजार क्रेडिट के लिए बेच दिया। हालांकि ये संघ जल्दी या बाद में स्वयं जानकारी खोज लेंगे, ऐसा करने के लिए उन्हें बहुत समय बर्बाद करने की आवश्यकता होगी। अथर्व के अनुमान के मुताबिक उन्हें कम से कम दो से तीन दिन का समय जांच में लगाने की जरूरत होगी। इसके अलावा उनके द्वारा स्वयं प्राप्त की गई जानकारी अथर्व की तरह सटीक नहीं होगी। एक गिल्ड के लिए दो से तीन दिन का समय अतुलनीय रूप से कीमती था, इसलिए वे बीस हजार क्रेडिट बर्बाद करने पर ध्यान नहीं देंगे। Lord demon hunter magistrate Weisman parlour में आपका इंतजार कर रहे हैं। प्लीज मेरे पीछे आओ, सुंदर कर्मचारी अचानक अथर्व की तरफ लौट आया, धीरे से कह रहा था। ठीक है, रास्ता दिखाओ। अथर्व ने खड़े होकर सिर हिलाया। वह बिल्डिंग की दूसरी मंजिल पर स्थित पार्लर तक महिला कर्मचारी के पीछे पीछे गया। जब उन्होंने विशाल और सुरुचिपूर्ण दिखने वाले पार्लर में कदम रखा तो उनकी प्रतीक्षा कर रहे व्यक्ति ने एक सिल्वर ग्रे रंग का लबादा पहन रखा था। अच्छी तरह से कपड़े पहने हुए आदमी अपने पचास के दशक में था और उसमें एक गहरे नीले रंग का रत्न जड़ा हुआ एक कर्मचारी था। वह आदमी वर्तमान में खिड़की के पास बैठा हुआ था, चुपचाप खिड़की के बाहर के दृश्यों को देख रहा था। यह आदमी व्हाइट रिवर सिटी वीसमैन का मजिस्ट्रेट था। वह टियर चार विजार्ड भी था और वह लेवल 200 एनपीसी था। बिना किसी संदेह के वह वर्तमान में व्हाइट रिवर सिटी के सबसे मजबूत व्यक्तियों में से एक था। भले ही वीसमैन चुपचाप वहां खड़ा था, अथर्व स्पष्ट रूप से कमरे में तात्विक मन को वीसमैन के चारों ओर इकट्ठा होते हुए महसूस कर सकता था, जो एक कमजोर जादुई डोमेन बनाता था जो दूसरों पर दबाव डालता था। हालांकि यह वीजमैन की एक अचेतन क्रिया मात्र थी। यह दिखाने के लिए चला गया कि टियर चार बिजली घर कितना भयावह था। यदि वीसमैन ने अपने जादुई डोमेन को नियोजित किया तो वह तुरंत अथर्व को राख के ढेर में बदल सकता था। हालांकि वीजमैन केवल अपने पचास के दशक में एक आदमी के रूप में दिखाई दिए, लेकिन उनकी सही उम्र एक सौ साल से अधिक थी। वह निस्संदेह एक पुराना राक्षस था। नौजवान, मैंने सुना है कि आपके पास ब्लैकबीर्ड से एक सिफारिश पत्र है, वीसमैन ने अथर्व की ओर मुस्कुराते हुए पूछा। हालांकि डेमन हंटर टाइटल ने वीसमैन जैसे पावर हाउस के लिए सामान्य एनपीसी पर बोलबाला किया, लेकिन यह उल्लेख के योग्य नहीं था। टियर चार वर्ग के रूप में वीजमैन की पहचान एक दानव हंटर की स्थिति से कहीं अधिक है। सही बात है। मेयर ब्लैकबियर्ड चाहते थे कि मैं इसे आपको पास कर दूं, अथर्व ने वीसमैन को सौंपते हुए सिफारिश पत्र निकाला। वीसमैन द्वारा पत्र प्राप्त करने के बाद उन्होंने इसे तुरंत नहीं खोला। उन्होंने अथर्व को देखते ही एक गहरी आह भरी और कहा, जो आना चाहिए था वह आ गया। मैंने तीस साल तक इस पत्र की प्रतीक्षा की है।
केवल मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम्हारे जैसा युवक इसे मेरे पास लाएगा। मुझे लगता है कि अब मेरे लिए बहुत पहले किए गए अनुबंध को पूरा करने का समय आ गया है। अनुबंध अथर्व चुपचाप बड़बड़ाया उलझन में। अपने पिछले जीवन में उन्होंने जो जानकारी एकत्र की, उसमें किसी अनुबंध का कोई उल्लेख नहीं था। उस भाग्यशाली खिलाड़ी ने यह जानकारी नहीं दी थी, इसलिए स्वाभाविक रूप से अथर्व को पता नहीं था। हालाँकि चूँकि वह भाग्यशाली खिलाड़ी खोज को पूरा करने में कामयाब रहा, इसलिए अथर्व को विश्वास नहीं हुआ कि वह इसे स्वयं पूरा नहीं कर सकता। आखिरकार वह अपने पिछले जन्म में उस भाग्यशाली खिलाड़ी की तुलना में बहुत अधिक शक्तिशाली था, इसलिए कोई कारण नहीं था कि वह ऐसा क्यों नहीं कर सका। जब तक वह इस खोज को पूरा करता, उसके पास खुद को व्हाइट रिवर सिटी में स्थापित करने के लिए पूंजी होती। वो राजधानी क्या थी? क्या इसका ज़िक्र करने की भी ज़रूरत थी? व्हाइट रिवर सिटी में नए किसी भी खिलाड़ी के लिए अपनी अचल संपत्ति के मालिक होने से बेहतर कुछ नहीं था। इसके अलावा, यह अचल संपत्ति साधारण नहीं थी, यह रईसों की हवेली में से एक था, जो व्यापार क्षेत्र के केंद्र में स्थित था। केवल एक हवेली के साथ ही कोई गिल्ड निवास स्थापित कर सकता है। एक गिल्ड निवास एक गिल्ड के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण था। यह गिल्ड का सबसे महत्वपूर्ण लाभ था, किसी से पीछे नहीं। हर गिल्ड निवास ने निजी क्षेत्र के रूप में काम किया। इसके द्वारा प्रदान किए गए सबसे बड़े लाभ लेवलिंग गति में वृद्धि और अद्वितीय रेजिडेंट खोज थे। जब तक एक गिल्ड के पास एक निवास था, तब तक सभी सदस्य जो आराम कर चुके थे, एक डबल ई एक्सपी बफर प्राप्त कर सकते थे। इस बफ के साथ, चाहे ग्राइंडिंग हो या खोज, खिलाड़ी मूल एक्सपी को दोगुना प्राप्त कर सकते हैं। हालाँकि खिलाड़ियों को डबल एक्सप शौकीन हासिल करने के लिए निश्चित समय के लिए गिल्ड निवास में आराम करने की ज़रूरत थी। आमतौर पर 48 घंटों के लिए आराम करने से खिलाड़ी को 20 परसेंट डबल ई एक्सपी मिलता है और खिलाड़ी पूरे स्तर के डबल ई एक्सपी तक का लाभ उठा सकते हैं। युद्ध से थके हुए गिल्ड सदस्यों के लिए यह सुविधा घातक रूप से आकर्षक थी। गिल्ड निवास में केवल विशेष निवासी खोज भी उपलब्ध थे। स्थानीय एनपीसी ने इन खोजों को चालू किया और हर दिन कुछ उपलब्ध होंगे। इसके अलावा इन खोज के लिए पुरस्कार काफ़ी उदार थे। कई बार ऐसा भी होता था कि एक खोज डार्क गोल्ड रैंक वाली वस्तु को पुरस्कृत करती थी। जब ये रेजिडेंट क्वेस्ट पूरे हो गए तो गिल्ड को गिल्ड प्रतिष्ठा और गिल्ड फंड भी प्राप्त होंगे, क्योंकि इन रेजिडेंट क्वेस्ट के लिए पारिश्रमिक का 20 परसेंट गिल्ड का होगा। हालाँकि भले ही गिल्ड के सदस्यों को इनाम की राशि का केवल 80 परसेंट ही प्राप्त हुआ हो, फिर भी यह अधिकांश उच्चस्तरीय अन्वेषणों की पुरस्कार राशि से कहीं अधिक था। इन सबके अलावा गिल्ड निवास के और भी कई कार्य थे। इस प्रकार एक गिल्ड निवास एक गिल्ड का मूल था। दुर्भाग्य से संघों के लिए अपना स्वयं का निवास प्राप्त करना अत्यंत कठिन था। फ़र्स्ट रेट गिल्ड्स आमतौर पर तब तक निवास प्राप्त नहीं कर सकते थे जब तक कि गॉड्स डोमेन की रिलीज़ के एक महीने से अधिक समय नहीं हो जाता था। दूसरे रेट और थर्ड रेट गिल्ड्स का उल्लेख नहीं करना। चार महीनों के बाद भी गिल्ड रेजिडेंस के बिना अभी भी बहुत सारे तीसरे दर्जे के गिल्ड होंगे। अथर्व के पिछले जीवन में शैडो केवल भगवान के डोमेन में सात महीने के बाद अपना पहला गिल्ड निवास प्राप्त करने में कामयाब रही। उस समय तक अधिकांश खिलाड़ी पहले से ही पचास या इसके आसपास के स्तर के आसपास थे।
बहुत कठिनाई के बाद शैडो ने केवल दो सौ शून्य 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 से तीन सौ शून्य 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 की आबादी वाले एक अपेक्षाकृत अलग शहर में एक गिल्ड निवास प्राप्त किया। उस क्षण के बाद से शैडो ने आखिरकार एक रेटेड गिल्ड के रास्ते पर चलना शुरू कर दिया था। गॉड्स डोमेन में एक गिल्ड को केवल आधिकारिक तौर पर मान्यता दी जाएगी जब उनके पास एक गिल्ड निवास होगा। साथ ही जिस गति से उन्होंने निवास प्राप्त किया, उसने गिल्ड की ताकत को प्रदर्शित किया। व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने के पंद्रह दिन बाद अथर्व का लक्ष्य अपने स्वयं के गिल्ड निवास को प्राप्त करना था और ब्लैक बीड का सिफारिश पत्र उस लक्ष्य को प्राप्त करने का सबसे तेज तरीका था। ठीक है, हालांकि वीसमैन ने अथर्व को विस्तार से मापा, अपना सिर हिलाते हुए कहा, युवक, तुम अभी भी बहुत कमजोर हो। मुझे डर है कि आप इस अनुबंध को पूरा नहीं कर सकते। हालांकि मुझे समझ नहीं आता कि ब्लैक बियर्ड आप पर इतना भरोसा क्यों करता है, अभी आपके लिए यह बहुत जल्दी है। अथर्व ने दृढ़ संकल्प के साथ कहा, लॉर्ड वीसमैन, मेरा मानना है कि मैं इस खोज को पूरा करने के लिए पर्याप्त रूप से सक्षम हूं। वीसमैन मुस्कुराए बिना नहीं रह सका। युवा इतने आत्मविश्वासी हैं। हालांकि उन्हें अपनी अज्ञानता का एहसास तब होगा जब वे सच्ची मुसीबत का सामना करेंगे। उसने तुरंत उत्तर दिया, नौजवान, हम एक समझौता कैसे करें? यदि आप मेरे द्वारा दिए गए परीक्षण को पास कर सकते हैं तो मैं आपके अनुरोध पर सहमत हो जाऊंगा। मैं ब्लैक बीड के अनुबंध को पूरा करने में भी आपकी सहायता करूंगा। यदि आप असफल होते हैं तो कृपया आधिकारिक तौर पर तलवारबाज बनने के बाद ही वापस लौटें। इसके बारे में क्या ख्याल है? अथर्व ने मौन चिंतन में अपना सिर नीचे कर लिया। वह अपने पिछले जीवन से जो याद कर सकता था, उसके आधार पर उस भाग्यशाली खिलाड़ी को भी अपना निजी क्षेत्र तब मिला जब वह केवल स्तर दस के आसपास था। इस बीच वीसमैन ने जोर देकर कहा कि अथर्व केवल आधिकारिक रूप से तलवारबाज बनने के बाद ही लौटेगा। खेल की शुरुआत में खिलाड़ियों ने वास्तव में आधिकारिक कक्षाओं के साथ शुरुआत नहीं की थी, वे केवल कक्षा के प्रशिक्षु थे। यदि वे एक आधिकारिक वर्ग, एक टियर एक वर्ग प्राप्त करना चाहते हैं तो उन्हें स्तर बीस तक पहुंचने की आवश्यकता होगी। खिलाड़ियों को कक्षा संघ में कक्षा परीक्षा के लिए आवेदन करने की आवश्यकता होगी। केवल जब खिलाड़ियों ने टेस्ट पास किया तो वे आधिकारिक तौर पर टियर एक वर्ग होंगे। अथर्व के मामले में कक्षा की परीक्षा पास करने के बाद वह आधिकारिक तौर पर तलवारबाज बन जाएगा। उस समय न केवल उसके गुणों में काफी वृद्धि होगी, बल्कि वह ऐसे कौशल भी सीख सकता था जो टियर एक तलवारबाजों की जरूरतों को पूरा करता था। उन्हें एक आधिकारिक स्वॉर्ड्समैन का प्रतीक भी प्राप्त होगा। अगर लेवल दस का वह भाग्यशाली खिलाड़ी भी खोज को पार कर सकता है तो अथर्व को विश्वास नहीं हो रहा था कि वह नहीं कर सकता। आखिरकार वह पहले से ही तेरह के स्तर पर था, वह अभी स्तर दस तक ही नहीं पहुंचा था। इसके अलावा उसने जो उपकरण पहने थे वे बेहद अच्छी गुणवत्ता के थे, इसलिए उसके खोज में असफल होने का कोई कारण नहीं था। लॉर्ड वीसमैन, मैं आपकी परीक्षा स्वीकार करता हूं, अथर्व ने पुष्टि में अपना सिर हिलाया। मेरी आवश्यकता बहुत सरल है। मुझे एक दानव का दिल लाओ। शापित भूमि में एक राक्षस का महल है।
मूल रूप से यह एक भगवान का निवास था। हालाँकि एक दानव द्वारा लुभाए जाने के बाद वह स्वामी स्वयं एक दानव बन गया, जिसका पुनर्जन्म डार्क नाइट गया के रूप में हुआ। फिर उसने उस भूमि को श्राप दिया जिस पर उसने शासन किया था, उसके सभी लोगों को राक्षसों में बदल दिया। मुझे इस अभिशाप को दूर करने के लिए गैया के हृदय को पुनः प्राप्त करने की आवश्यकता है। मुझे आश्चर्य है कि क्या आप उस शापित महल में जाने और डार्क नाइट गैया को मारने के लिए तैयार होंगे, जो मेरे लिए उसका दिल लेकर आएगा। वीसमैन ने पूछा, उसका लहजा सख्त। शापित भूमि में दानव का महल अथर्व अपने सदमे को रोक नहीं सका। यहीं पर 10 से 15 के स्तर के लिए शीर्ष 20 मैन टीम दंग था। अतीत में ऐसे अनगिनत संघ थे जिन्होंने दानव के महल पर छापा मारने के बाद टीम वाइप का अनुभव किया था। वे सभी डार्क नाइट गैया के हाथों मारे गए थे। सही बात है। यदि आप इस कार्य को भी पूरा नहीं कर सकते हैं तो मैं आपको केवल अनुबंध छोड़ने की सलाह दे सकता हूँ, वीसमैन ने राजी किया। क्या कोई समय सीमा है? अथर्व ने पूछा। कोई भी नहीं। एक आधिकारिक स्वॉर्ड्समैन के रूप में पदोन्नत होने के बाद भी यदि आप कार्य पूरा करते हैं तो भी यह ठीक रहेगा, वीसमैन मुस्कुराया। तो ठीक है, मैं इस समझौते को स्वीकार करता हूं, अथर्व ने एक सांस ली। गॉड्स डोमेन के अधिकांश खिलाड़ियों को अभी दस के स्तर तक पहुंचना बाकी था। यदि समय सीमा कम होती तो वह इस खोज को पूरा नहीं कर पाते। हालाँकि यदि कोई समय सीमा नहीं होती तो कोई बड़ी समस्या नहीं होती। आखिर अथर्व समझ ही गया कि कैसे उस भाग्यशाली खिलाड़ी ने इस खोज को पूरा किया। उस समय खिलाड़ियों का एक बड़ा हिस्सा पहले ही बीस के स्तर तक पहुँच चुका था। तीसरे दर्जे के गिल्ड की कुलीन टीम आसानी से छापा मार सकती है और दानव के दिल को प्राप्त करते हुए दानव के महल को जीत सकती है। हालाँकि भगवान के डोमेन में वर्तमान संघों के लिए यह एक असंभव कार्य था। कम से कम 20 खिलाड़ियों की एक टीम दानव के महल पर छापा मारने के लिए आवश्यक थी। इसके अलावा उनका स्तर 12 या स्तर 13 के आसपास होना चाहिए और उनके पास पर्याप्त उपकरण होने चाहिए। अन्यथा दानव के महल पर छापा मारना केवल एक दिवास्वप्न था। ऐसा लगता है कि मुझे जल्दी करने और एक टीम बनाने की जरूरत है। अथर्व के दिल में अब एक अनुमानित लक्ष्य था। कुछ ही दिनों में आयोजित होने वाली फेलोशिप पार्टी अथर्व के लिए नए सदस्यों की भर्ती के लिए विशेष रूप से एक अच्छी जगह थी। यदि उसके पास पर्याप्त पूंजी होती तो वह एक शक्तिशाली टीम स्थापित करने में सक्षम हो सकता था। उस समय दानव के महल को जीतना बहुत आसान होगा। अथर्व को जाते देख वीसमैन को अचानक कुछ सूझा। उसने अथर्व को पुकारते हुए कहा, युवक, एक क्षण रुको। मेरे पास अभी भी आपको बताने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। जब अथर्व को अचानक बुलाया गया तो अथर्व आश्चर्य में पड़ गया। आखिरकार वीजमैन एक टीयर चार जादूगर और व्हाइट रिवर सिटी का अत्याचारी था। वह जो भी वस्तु देता उसका अथर्व को असीमित उपयोग होता। परिस्थितियों के बावजूद मेरे अच्छे दोस्त ने फिर भी आपको भेजा। यह सामान और यह पत्र लो, उन्हें मास्टर सेलियोरा को सौंप दें। यह आपकी कुछ मदद कर सकता है। वीसमैन ने एक लौलाल रंग का क्रिस्टल और एक पत्र निकाला, उन्हें अथर्व को सौंप दिया। लॉर्ड वीसमैन, आपकी मदद के लिए धन्यवाद।
मैं इस समझौते को जल्द से जल्द पूरा करूंगा, अथर्व ने आभार व्यक्त करते हुए कहा। प्रणाली अद्वितीय खोज दानव का दिल स्वीकार किया गया। खोज विवरण दानव के महल में जाएं और वीसमैन के लिए दानव का दिल प्राप्त करें। खोज पुरस्कार अज्ञात। सिस्टम हिडन क्वेस्ट सेलियोरा के लिए खोज स्वीकार किया गया। खोज विवरण व्हाइट रिवर सिटी में सेलियोरा की तलाश करें और उसे वे आइटम दें जो वीसमैन ने आपको दिए हैं। खोज पुरस्कार अज्ञात। तत्काल अथर्व को दो अनमोल खोज प्राप्त हुई। वे दोनों किसी भी उच्चस्तरीय खोज, विशेष रूप से अद्वितीय खोज से अधिक अद्भुत थे। जब तक अथर्व ने इसे पूरा किया, वह चौंकाने वाले पुरस्कार अर्जित कर सकता था। चूंकि उन्हें खोज प्राप्त हुई थी, अथर्व यहाँ अपना समय बर्बाद नहीं करना जारी रखेंगे। वह तुरंत सिटी हॉल से चला गया, एक घोड़ा गाड़ी बुलाई और व्हाइट रिवर सिटी के मुक्त क्षेत्र की ओर तेजी से बढ़ा। वेसमैन जिस व्यक्ति की तलाश करना चाहते थे, वह सेलियोरा एक मास्टर फोर्जर था। व्हाइट रिवर सिटी में बहुत कम खिलाड़ी सेलियोरा की प्रसिद्धि के बारे में जानते होंगे। हालांकि इसका मतलब यह नहीं था कि सेलियोरा अद्भुत नहीं था। इसके विपरीत फोर्जिंग दुनिया में सेलियोरा को एक प्रतिभाशाली के रूप में जाना जाता था। सेलियोरा बहुत कम उम्र में मास्टर फोर्जर बन गई थी और वह ग्रैंड मास्टर फोर्जर बनने से केवल एक कदम दूर थी। हालांकि सेलियोरा ने लो प्रोफाइल बनाए रखना पसंद किया, इसलिए बहुत से लोग उसके अस्तित्व के बारे में नहीं जानते थे। अथर्व उन गिने चुने खिलाड़ियों में से एक थे जो सेलियोरा के बारे में जानते थे। इसके अलावा अथर्व को यह भी पता था कि सेलियोरा कहाँ रहता है। द हिडन क्वेस्ट वीसमैन ने अन्य खिलाड़ियों को परेशान किया हो सकता है, लेकिन अथर्व को इससे कोई परेशानी नहीं थी। जहां तक अद्वितीय खोज दानव का दिल की बात है, तो अथर्व इसे अभी के लिए अकेला छोड़ सकते थे। उनके पास अभी भी एपिक क्वेस्ट डार्कनेस डिसेंट्स था। हालांकि शर्लिन भी व्हाइट रिवर सिटी में थी, अथर्व अभी बहुत गरीब था, वह दस सोने के सिक्कों का सूचना शुल्क वहन नहीं कर सकता था, इसलिए वह इसे अभी के लिए भी अकेला छोड़ सकते थे। इसके अलावा जब दानव के दिल की खोज की तुलना की गई तो एक एपिक क्वेस्ट को पूरा करना बहुत कठिन था। भले ही अथर्व के पास एपिक क्वेस्ट को पूरा करने का सुराग हो, फिर भी वह इसे पूरा करने में शक्तिहीन होगा, इसलिए वह इसे अभी के लिए अलग रख सकता है। जो भी हो, उसके पास इसे पूरा करने के लिए तीस दिन थे और समय सीमा अभी बहुत दूर थी। अपनी ताकत को और बढ़ाने के बाद उसे खोज को पूरा करने में देर नहीं लगेगी। बीस बीस मिनट बाद अथर्व अंत में फ्री जोन के भीतर स्थित एक बहुत छोटी सी स्मिथी पर पहुंचे। इस लोहार का लकड़ी का दरवाजा अभी भी बंद था। अगर बाहरी लोगों ने यह देखा तो वे सोचेंगे कि लोहार या तो जनता के लिए बंद है या अब काम नहीं कर रहा है, इसलिए स्वाभाविक रूप से कोई भी इस जगह का दौरा नहीं करेगा। साठ तांबे की गाड़ी का शुल्क देने के बाद अथर्व धीरे से दरवाजा खटखटाते हुए विनम्र दिखने वाले लोहार की ओर चला गया। हालांकि काफी देर बीत जाने के बाद भी अथर्व को कोई जवाब नहीं मिला। नमस्कार मास्टर सेलियोरा, मुझे यहाँ लॉर्ड वीसमैन ने भेजा था। मेरे पास आपके लिए मजिस्ट्रेट का एक पत्र है।
अगर अथर्व काफी देर तक बिना कोई जवाब दिए और रईस का रुतबा रखने के बाद भी लोहार में घुस जाता तो पहरेदार उसे पकड़ लेते और कुछ देर के लिए जेल में बंद कर देते। इसलिए अथर्व सेलियोरा को लुभाने के लिए वीसमैन जैसे बड़े किरदार का ही इस्तेमाल कर सकता था। इस तरह सेलियोरा अनभिज्ञता का नाटक करना जारी नहीं रखेगी। कुछ देर बाद आखिरकार घर में कुछ हलचल हुई। कचिक लकड़ी का मोटा दरवाजा खुला और काले चमड़े की शर्ट पहने एक बड़ी सुंदरी बाहर निकली। बड़े वीआकार के कॉलर के नीचे उसकी बड़ी छाती खुद को प्रकट कर रही थी। सुंदरी ने बेहद छोटी चमड़े की पैंट पहनी थी, जिससे उसकी लंबी और पतली टांगें दिख रही थीं। उसकी त्वचा एक स्वस्थ गेहूं के रंग की थी और उसके काले बाल उसकी पतली और नाजुक कमर तक झर रहे थे। उसके पूरे शरीर ने एक जंगली आकर्षण दिया। उससे पहले की महिला वास्तव में मास्टर फोर्गर सेलियोरा थी। अगर ब्लैकी अभी अथर्व के सामने यह नजारा देख पाता तो वह उसकी तारीफ में सीटियां बजाता, जमीन पर उसकी लार टपकती। हालांकि अथर्व के लिए वह लंबे समय से इस तरह के नजारे के आदी हो चुके थे। सेलियोरा फोर्जिंग दुनिया का काला गुलाब था और वह उन दुर्लभ सुंदरियों में से एक थी जिन्होंने फोर्जर के रूप में काम किया था। आखिरकार अधिकांश जालसाज मांसल बर्बर थे, सेलियोरा के विपरीत जो एक युवा सुंदरी थी, सेक्सी और आकर्षक दोनों। मैं बहुत व्यस्त हूँ, मुझे वह चीज दो और छोड़ो, सेलियोरा ने अथर्व की ओर देखते हुए अधीरता से कहा। सेलियोरा को इस तरह बोलते हुए सुनकर अथर्व इन शब्दों से बेहद परिचित महसूस कर रहा था। उसे लगा जैसे उसने पहले कहीं से उनके बारे में सुना है। कुछ सोचने के बाद अथर्व को अचानक कुछ याद आया। क्या वह आमतौर पर इन शब्दों का इस्तेमाल करने का शौकीन नहीं था? यह वह पत्र है जो लॉर्ड वीसमैन चाहते थे कि मैं तुम्हें दूं। अथर्व ने पत्र निकाला, इसे सेलियोरा को दे दिया। सेलियोरा को पत्र मिला। चिट्ठी पर एक नजर भी न डालते हुए उसने मनमाने ढंग से कहा, अब तुम लौट सकते हो। सेलियोरा ने लकड़ी का दरवाजा बंद करना शुरू किया। अथर्व तुरंत अवाक रह गया, भले ही वह लंबे समय से सेलियोरा के व्यक्तित्व के बारे में जानता था। वह यह स्वीकार किए बिना नहीं रह सका कि किसी भी प्रकार के गुरु का अपना अजीब व्यक्तित्व होगा। सेलियोरा कोई अपवाद नहीं था। हालांकि अथर्व ने अपने पिछले जन्म में सेलियोरा को अधीन कर लिया था, इसलिए कोई कारण नहीं था कि वह अब ऐसा न कर सके। इसके अलावा ऐसा लगता है कि उसने सेलियोरा से अपना कैचफ्रेज सीखा है, मैं व्यस्त हूँ, फिर मैं चलता हूँ। अथर्व ने वीजमैन द्वारा दिया गया लौलाल रंग का क्रिस्टल निकाला और ऐसा कहा। जैसे ही वह जाने के लिए मुड़ा, उसने क्रिस्टल के साथ खिलवाड़ किया। लौलाल क्रिस्टल ने चमकदार लाल रंग की चमक दी। उसे बाहर निकालने से ही आसपास के क्षेत्र में अग्निरूपी मन क्रिस्टल के चारों ओर पागलों की तरह इकट्ठा होने लगा। लौलाल चमक ने अपनी चमक बढ़ा दी, सभी दर्शकों का ध्यान आकर्षित किया। रुकना, सेलियोरा ने अचानक अथर्व को पुकारा। मास्टर सेलियोरा, क्या आपके पास अभी भी कोई और मामला है? अथर्व मुड़ा। जैसे ही उसने पूछा, उसके चेहरे पर एक फीकी मुस्कान आ गई। इस समय सेलियोरा की बड़ी बड़ी आंखें पहले से ही अथर्व के हाथ में ज्वालालाल क्रिस्टल पर चिपकी हुई थीं।
वह एक आसक्त छोटी बिल्ली के बच्चे की तरह थी और उसकी आंखें अथर्व के हाथ में लौलाल क्रिस्टल की गति का अनुसरण कर रही थीं, जो बड़े चाव से ऊपर और नीचे जा रही थी। हालांकि सेलियोरा का व्यक्तित्व कुछ अजीब था, उसे भी एक आम समस्या का सामना करना पड़ा जिसका सामना सभी जालसाजों ने किया, दुर्लभ फोर्जिंग सामग्री की इच्छा। वहां एक भी जालसाज नहीं था जो अपने जीवन काल में पूरे महाद्वीप में प्रसिद्ध एक वस्तु नहीं बनाना चाहता था। इस बीच ऐसी वस्तु बनाने की शर्त अतुलनीय रूप से कीमती सामग्री थी। उदाहरण के लिए अथर्व के हाथों में रसातल का ब्लेड लें। इसकी प्रसिद्धि पूरे महाद्वीप में फैलने के लिए प्रसिद्ध लोहार ओलिसिस ने ब्लैक ड्रैगन किंग के फेंग को अपनी मुख्य फोर्जिंग सामग्री के रूप में इस्तेमाल किया। ब्लैक ड्रैगन किंग क्या था? वह ड्रैगन के बीच का राजा था जो विनाश का प्रतिनिधित्व करता था। यह एक भयावह जीव था जो एक ईश्वर के सबसे करीब था। इसके द्वारा उगली गई सांस ही लाखों निवासियों वाले शहर को नष्ट कर सकती है। यह एक भयावह अस्तित्व था जो अकेले ही पूरे राज्य को नष्ट कर सकता था। इस बीच एबिसल ब्लेड बनाने के लिए उस भयावह अस्तित्व के शरीर का सबसे कीमती नुकीला आवश्यक था। अंत में एबिसल ब्लेड के निर्माण के बाद यह गॉड्स डोमेन में छत्तीस प्रसिद्ध तलवारों में से एक बन गई। रसातल ब्लेड के अस्तित्व ने परमेश्वर के सभी डोमेन को हिला दिया और हजारों वर्षों के बाद भी इसकी शक्ति अभी भी असीम थी। क्या आप मुझे वह वस्तु बेच सकते हैं? सेलियोरा ने पूछा। उसका चेहरा इच्छा से भरा हुआ था, उसका लहजा एक पूर्ण परिवर्तन कर रहा था। अथर्व ने अपना सिर हिलाते हुए कहा, मुझे वास्तव में खेद है मास्टर सेलियोरा, लेकिन लॉर्ड वीसमैन मूल रूप से चाहते थे कि मैं आपके लिए यह आइटम लाऊं और मेरे लिए एक आइटम बनाऊं। हालांकि यह देखते हुए कि आप व्यस्त हैं, मुझे आपको परेशान करना जारी रखने में बुरा लगेगा। इसलिए मैं मास्टर प्रुस्ट को देखने का इरादा रखता हूं और देखता हूं कि क्या वह वह वस्तु बनाएगा जो मैं चाहता हूं। क्या आप वास्तव में इस कीमती सामग्री को उस पुराने कमीने प्रुस्ट के पास ले जा रहे हैं? क्या आप जानते हैं कि आप कितने बेकार हो रहे हैं? यदि आप कोई वस्तु बनाना चाहते हैं तो मैं आपकी सहायता कर सकता हूं। इसके अलावा चूंकि आप एक तलवारबाज हैं, इस मद के साथ मुझे अपेक्षाकृत उच्च गुणवत्ता के धधकते उल्का बनाने में कोई समस्या नहीं होगी। यदि आप यह सामग्री उस बूढ़े कमीने को देंगे तो वह निश्चित रूप से इसे बर्बाद कर देगा। सेलियोरा ने अथर्व को अपनी बादाम के आकार की आंखों से देखा, अपने हाथों को अपने कूल्हों पर रखा। वह गुस्से में शेरनी की तरह लग रही थी। इस दृश्य ने अथर्व को स्तब्ध कर दिया। वह नहीं जानता था कि इस स्थिति में क्या कहे। पहले सेलियोरा ने बस उसके प्रति ठंडी उदासीनता के साथ प्रतिक्रिया की, फिर भी अब वह इतनी आज्ञाकारी थी। धधकते उल्का एक ऐसा हथियार था जिसे केवल सेलियोरा ही बनाना जानता था और यह उसकी सबसे प्रसिद्ध रचना भी थी। यह एक ऐसा हथियार था जिसका सभी तलवारबाजों ने सपना देखा था। अथर्व के पिछले जीवन में जब तक कोई तलवारबाज था, तब तक वे निश्चित रूप से उनके लिए एक धधकते उल्का बनाने के लिए सेलियोरा से भीख मांगते थे। कई खिलाड़ी धधकते उल्का प्राप्त करने के लिए दिवालिया होने को भी तैयार थे। अथर्व, जो उस समय पहले ही तलवार राजा बन चुका था, कोई अपवाद नहीं था। वह बहुत मुश्किल से बहुत लंबे समय के बाद ही एक प्राप्त करने में सफल रहे।
हालाँकि अथर्व पहले ही अपने लक्ष्य को प्राप्त कर चुका था, फिर भी उसने हिचकिचाहट का नाटक करके सेलियोरा के साथ खिलवाड़ किया। तुरंत ही सेलियोरा घबराने लगी। अगर वह वास्तव में उस पुराने हरामी पृष्ठ को इतना बड़ा स्टारफायर क्रिस्टल प्राप्त करने की अनुमति देती है तो वह बूढ़ा चूहा उसके स्थान पर और बहुत बार दिखाने के लिए आ जाएगा। आपको पता होना चाहिए कि मैं व्हाइट रिवर सिटी में सबसे अद्भुत मास्टर फोर्गर हूँ। मेरे द्वारा बनाई गई कोई भी वस्तु सामान्य गुणवत्ता की नहीं है। इसके अलावा मैं अभी बहुत अच्छे मूड में हूँ, इसलिए मैं आपके लिए उपयुक्त एक धधकते उल्का बनाने के लिए अपने विशेष संग्रह से एक दुर्लभ सामग्री का उपयोग भी करूँगा। यदि आप मुझ पर विश्वास नहीं करते हैं तो अंदर आओ और देखो। सेलियोरा ने जल्दी से अथर्व को अपनी लोहार में खींच लिया, जिससे अथर्व ने अपनी कृतियों को देखा। घर में प्रवेश करने के बाद तुरंत पता चलता है कि घर का बाहरी और आंतरिक व्यावहारिक रूप से दो पूरी तरह से अलग दुनिया थी। हालाँकि घर का बाहरी हिस्सा टूटा फूटा और विनम्र था, लेकिन इंटीरियर सुंदर और शानदार दोनों था। बढ़िया हथियार और उपकरण सभी क्रिस्टल कैबिनेट के भीतर प्रदर्शित किए गए थे। इनमें से एक भी हथियार या उपकरण सामान्य गुणवत्ता का नहीं था। वे सभी फाइन गोल्ड रैंक या उससे ऊपर की उत्कृष्ट कृतियाँ थीं। ये सभी उत्कृष्ट कृतियाँ थीं, क्योंकि समान रैंक और स्तर की वस्तुओं की तुलना में सेलियोरा द्वारा बनाए गए हथियारों और उपकरणों के गुण कहीं अधिक श्रेष्ठ थे। यह कैसा है? क्या आप उस गहरे लाल रंग की महातलवार को उच्चतम स्थान पर स्थित देखते हैं? यह एक महाकाव्य हथियार है जिसे मैंने व्यक्तिगत रूप से बनाया है, सेलियोरा ने शेखी बघारते हुए अपनी छाती बाहर निकाली। वास्तव में यह वैसा ही था जैसा सेलियोरा ने कहा था। इन सभी हथियारों और उपकरणों में सबसे आश्चर्यजनक वस्तु लेवल 120 एपिक वेपन थी। ताकत के मामले में यह छलांग और सीमा से मावियों के संरक्षण को पार कर गया। यह सेलियोरा की अब तक की सबसे बड़ी रचना थी और यह एकमात्र एपिक रैंक वाली वस्तु भी थी जिसे उसने कभी बनाया था। सेलियोरा ने जाली दुनिया की प्रतिभा का खिताब अपने नाम करने का कारण गलती से इस एपिक वेपन को बनाया था। आखिरकार एक जालसाज के लिए जानबूझकर एपिक वेपन बनाना लगभग असंभव था, क्योंकि एक मास्टर फोर्जर के लिए भी सफलता दर बहुत कम थी। आमतौर पर केवल ग्रैंडमास्टर फोर्जर्स ही यह उपलब्धि हासिल कर सकते थे। दुर्भाग्य से सेलियोरा एक अड़चन में फंस गई थी और वह ग्रैंडमास्टर फोर्जर बनने से लगातार एक कदम दूर थी। इसलिए सेलियोरा नहीं चाहती थी कि कोई उसे परेशान करे क्योंकि वह फोर्जिंग की कला पर लगातार शोध करते हुए व्हाइट रिवर सिटी के फ्री जोन में छिपी हुई थी। अब आप जानते हैं कि मैं कितना अद्भुत हूँ, है ना? उन पुराने छिपे हुए राक्षसों के अलावा कोई और नहीं है जो फोर्जिंग तकनीक के मामले में मुझे हरा सके, सेलियोरा ने मुस्कराते हुए कहा। उसकी निगाह अथर्व के हाथ में स्टार फायर क्रिस्टल पर वापस चली गई। मेरी तकनीकों और स्टार फायर क्रिस्टल के साथ मैं गारंटी देता हूँ कि मैं एक असाधारण धधकते उल्का का निर्माण कर सकता हूँ। इसके अलावा जब से लॉर्ड वीसमैन ने आपको मेरे पास भेजा है, मैं स्वाभाविक रूप से आपकी मदद करने के लिए अपना सब कुछ दूँगा। सेलियोरा की बातों पर अथर्व बस मुस्कुरा दिया। उन्होंने स्टार फायर क्रिस्टल को सेलियोरा को सौंपते हुए धीरे से कहा, फिर मास्टर सेलियोरा, मैं आपको परेशान करूँगा। स्टारफायर क्रिस्टल प्राप्त करने के बाद सेलियोरा ने एक विस्तृत मुस्कान प्रकट की। तुरंत वह अपने फोर्जिंग रूम की ओर भागी, सीधे धधकते उल्का बनाने का इरादा रखती थी। मास्टर सेलियोरा, कृपया एक क्षण प्रतीक्षा करें, अथर्व ने जल्दी से कहा। यह क्या है?
मुझे यह मत बताओ कि तुम अपने वचन से मुकर रहे हो। सेलियोरा की भौहें थोड़ी झुर्रीदार हैं। वह अपने हाथों में स्टारफायर क्रिस्टल को अलग करने के लिए बेहद अनिच्छुक थी। आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मास्टर सेलियोरा। मुझे लगता है कि यह आइटम आपकी कुछ मदद करनी चाहिए। अथर्व ने रूनिक स्टील का एक टुकड़ा निकाला जो उन्हें सिस्टम इनाम के रूप में मिला था। यह आइटम फोर्जिंग की सफलता दर को बढ़ा सकता है और साथ ही इसके पास जाली आइटम की विशेषताओं को बढ़ाने का मौका था। रूनिक स्टील को देखकर सेलियोरा अपने सदमे से खुद को रोक नहीं पाई। उसने तुरंत अथर्व के हाथों से इसे छीन लिया। उसने फिर अथर्व को अपनी आकर्षक आंखों से उसकी नाजुक जीभ को उसके फूले हुए होठों पर सरकते हुए देखना शुरू कर दिया। खिलखिलाते हुए उसने कहा, क्यों? मैंने नहीं सोचा था कि तुम्हारे पास इतने कीमती खजाने होंगे। और क्या है आपके पास? बस उन सबको बाहर निकालो। तो ठीक है। मेरे पास अभी भी एक वस्तु है जिसे मैं आपको अस्थायी रूप से उधार दे सकता हूँ। सेलियोरा की उत्सुक निगाहों के नीचे अथर्व फूट फूट कर मुस्कुराए बिना नहीं रह सका। इसके बाद उन्होंने फोर्जिंग की किताब निकाली। अथर्व के हाथों में फोर्जिंग की किताब पर ताला लगाते ही अचानक सेलियोरा की आंखें चौड़ी हो गईं। वह बहुत सदमे में थी, एक शब्द भी नहीं बोल पा रही थी। यह फोर्जिंग भगवान द्वारा व्यक्तिगत रूप से लिखी गई फोर्जिंग की पुस्तक है। आप, आपके पास यह आइटम क्यों है? सेलियोरा अतुलनीय रूप से चौंक गई थी और बोलते ही उसकी आवाज उत्साह से कांपने लगी। वह मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन तुरंत फोर्जिंग की किताब छीन लेती है, जिसमें तल्लीन हो जाती है। मास्टर सेलियोरा, मुझे लगता है कि आप भी जानते हैं कि यह वस्तु कितनी कीमती है। मैं इसे आपको अस्थायी रूप से उधार दे सकता हूं, इसलिए मुझे आशा है कि आप इसका ठीक से उपयोग कर सकते हैं और एक उत्कृष्ट कृति बना सकते हैं। अथर्व को धधकते उल्का से बहुत उम्मीदें थीं। तो स्वाभाविक रूप से वह इसके निर्माण में कुछ भी वापस नहीं लेगा। इसके अलावा एनपीसीज खिलाड़ियों के स्वामित्व वाली वस्तुओं की चोरी नहीं कर सकती थी। वास्तव में सेलियोरा को अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था। उसने उत्तेजना में अथर्व पर झपट्टा मारा और उसे चूम लिया। उसके बाद वह अपने व्यक्तिगत फोर्जिंग रूम में भागते हुए फोर्जिंग की पुस्तक ले गई। थोड़ी देर यहां रुको, मैं गारंटी देता हूं कि आप निराश नहीं होंगे। अथर्व अवाक रह गया। हालांकि एक कड़वी मुस्कान दिखाते हुए वह बहुत जल्दी ठीक हो गया। सेलियोरा को एक उपकरण बनाने में काफी समय लगा। चूंकि अथर्व के पास करने के लिए बेहतर कुछ नहीं था, इसलिए उन्होंने white river city guide book के लग्जरी संस्करण को बढ़ाना जारी रखा। आखिरकार उनके पास व्हाइट रिवर सिटी के बारे में विस्तृत जानकारी थी। हालांकि उन्होंने पहले ही इसके रहस्योद्घाटन की योजनाएं बना ली थीं, लेकिन वे कुछ वाक्यों में सब कुछ नहीं समझा सकते थे। समय किसी का ध्यान नहीं गया और अथर्व को व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश किए दो घंटे बीत चुके थे। इस बीच व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में विभिन्न संघ पूरे जोरों पर थे। उन्होंने लगातार वेटस्टोन खरीदे और बदले और साथ ही उच्चस्तरीय राक्षस क्षेत्रों में सख्त रूप से पीस लिया। बर्फ यहाँ खिलाड़ियों की संख्या बड़ी और बड़ी होती जा रही है और यह हमारी समतल गति को बहुत धीमा कर रही है।
हम उदास घाटी में समतल करने के लिए क्यों नहीं जाते? एक सिंगल ट्रिपल फ्लेम बैराज के साथ झाओ यूएरू ने कम एचपी लेवल 10 शैडो वेयर वोल्फ को समाप्त किया। वह फिर जेंटल स्नो की ओर मुड़ी और बोली, मूल रूप से इस स्तर 10 क्षेत्र में इतने खिलाड़ी नहीं थे। हालाँकि अथर्व के कार्यों के कारण स्तर 8 और स्तर 9 के खिलाड़ी आने लगे, जिससे क्षेत्र में भीड़ लग गई। प्रत्येक क्षेत्र में समतलीकरण के सीमित संसाधन थे और एक क्षेत्र में प्रत्येक अतिरिक्त खिलाड़ी ने उन संसाधनों की उपलब्धता को कम कर दिया। संसाधनों में कमी के साथ स्वाभाविक रूप से लेवलिंग की गति इसी तरह गिर जाएगी। इस प्रकार झाओ यूएरू ने उदास घाटी में जाने का सुझाव दिया, जो कि एक उच्च स्तर का राक्षस क्षेत्र था। ग्लॉमी वैली लेवल 11 से लेवल 14 मॉन्स्टर एरिया थी। अपने मौजूदा उपकरणों के साथ वे अभी भी स्तर 11 और स्तर 12 के राक्षसों से निपट सकते थे। बस खतरा काफी बढ़ जाएगा। हालाँकि वहाँ उनकी समतल करने की गति इस स्थान की गति से कई गुना अधिक होगी। उदास घाटी भी उनके वर्तमान स्थान से कुछ ही दूरी पर थी। अगर वे जल्दी करते तो आधे घंटे में ही पहुँच जाते। यदि वे स्पीड स्क्रॉल का उपयोग करते तो वे लगभग 10 मिनट में वहाँ पहुँच सकते थे। जेंटल स्नो ने अपने आसपास देखा, यह पता चला कि खिलाड़ियों की संख्या निश्चित रूप से बढ़ गई थी। इसके अलावा ये खिलाड़ी विभिन्न बड़े संघों के सभी कुलीन थे। राक्षसों को लुभाना या छीनना वे सभी अत्यंत अनुभवी थे। नतीजतन उपलब्ध राक्षसों की संख्या में कमी आई और उनकी वर्तमान स्तर की गति उनके द्वारा शुरू की गई तुलना में आधे से भी कम थी। यहाँ जुटे खिलाड़ियों की संख्या अभी भी बढ़ रही थी। अगर यही स्थिति बनी रही तो सात से आठ घंटे में यहाँ पीसते हुए शायद वे लेवल दस तक भी नहीं पहुँच पाएँगे। तो ठीक है। वेटस्टोन्स का नया बैच प्राप्त करने के बाद हम ग्लॉमी वैली की ओर बढ़ेंगे, जेंटल स्नो ने बोलते हुए अपने हथियार के टिकाऊपन को देखा। केवल नौ अंक शेष रहे। जैसा कि उसका हथियार सीक्रेट सिल्वर रैंक था, वह अभी भी इसे एक घंटे से अधिक समय तक चला सकती थी, इससे पहले कि इसका स्थायित्व एक महत्वपूर्ण बिंदु पर पहुँच जाए। इस समय जेंटल स्नो के कम्युनिकेटर की घंटी बजी। मूल रूप से जेंटल स्नो का इरादा बिना ज्यादा सोचे समझे कॉल को अस्वीकार करना था। हालाँकि जब उसने देखा कि कॉल करने वाला अथर्व है तो उसके चेहरे पर एक फीकी मुस्कान आ गई। इससे पहले अथर्व के व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने के बाद उसने अथर्व से भी संपर्क करने की कोशिश की थी। हालाँकि अथर्व ने संचार के सभी रूपों को तुरंत बंद कर दिया था, जिससे उसके पास उससे संपर्क करने का कोई तरीका नहीं बचा था। वह केवल उसे एक संदेश भेज सकती थी। अब जबकि वह व्यक्तिगत रूप से उससे संपर्क कर रहा था, यह संभव था कि उसने अंततः उसका संदेश देख लिया था। चूँकि अथर्व ने उससे संपर्क करने का प्रयास किया, जेंटल स्नो कॉल को अस्वीकार नहीं करेगी। बहरहाल वेटस्टोन्स की नई खेप आने में अभी कुछ समय बाकी था। व्यस्त आदमी, आखिरकार आपके पास मुझसे संपर्क करने का समय है। कॉल कनेक्ट होने के बाद जेंटल स्नो धीरे से हंस पड़ी। आप मजाक कर रहे हैं, मिस स्नो। मैं भी इसके लिए लाचार हूँ। मुझे चिंता थी कि मेरा संचारक अंतहीन रूप से बजता रहेगा और मेरा ध्यान भंग करेगा, इसलिए मैंने इसे बंद कर दिया। जब मैंने अपना मामला समाप्त कर लिया तो क्या मैंने तुरंत मिस स्नो से संपर्क नहीं किया? अथर्व मुस्कुराया। जेंटल स्नो के स्वर से अथर्व कुछ हद तक उसकी व्यथित भावनाओं को समझ सकता था। हालाँकि वह इसके साथ बस असहाय था।
उन्होंने व्हाइट रिवर सिटी को जीतने में काफी समय बिताया था। इसके अलावा उसे और भी अधिक समय बर्बाद करने की आवश्यकता थी। आखिरकार अगर उन्होंने व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने के तुरंत बाद व्हाइट रिवर सिटी गाइडबुक प्रकाशित की तो अन्य लोग अत्यधिक संदिग्ध हो जाएंगे। बिना कुछ समय गंवाए वह जांच कैसे कर सकता था? अगर उसने बिना किसी पूर्व जांच के गाइडबुक बनाई तो यह अजीब होगा अगर किसी को उस पर शक न हो। इसलिए अथर्व ने संपर्क शुरू करने से पहले जानबूझकर इतना लंबा समय लिया, दूसरों को यह सोचने दिया कि उन्होंने इस समय का उपयोग व्हाइट रिवर सिटी का निरीक्षण करने के लिए किया। चूंकि आप मुझे ढूंढने आए हैं, इसका मतलब है कि आपने व्हाइट रिवर सिटी के बारे में जानकारी के बारे में मेरा संदेश देखा है। आपके क्या विचार हैं? एक मूल्य का नाम दें, मैं यह सब खरीद लूंगा, जेंटल स्नो ने गंभीरता से कहा। यदि वह व्हाइट रिवर सिटी के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेती तो वह समय से पहले तैयारी कर सकती थी। इस तरह वे अन्य गिल्डों पर भारी बढ़त हासिल कर सकते थे। जहां तक पैसों की बात है, उसने शायद ही कोई ध्यान दिया हो। इसके अलावा उनका मानना था कि अथर्व सिर्फ एक यादृच्छिक मूल्य निर्धारित नहीं करेगा। मैंने पहले ही व्हाइट रिवर सिटी के बारे में जानकारी के साथ एक गाइड बुक तैयार कर ली है। गाइड बुक्स को दो संस्करणों में विभाजित किया गया है, एक सरलीकृत संस्करण और एक लग्जरी संस्करण। मैं कुछ समय बाद उन्हें आधिकारिक मंचों पर प्रकाशित करने और बेचने के लिए तैयार हूं, अथर्व ने बात करते हुए सिर हिलाया। कोमल स्नो अथर्व की बात सुनकर हैरान रह गई। वह यह स्वीकार किए बिना नहीं रह सकी कि अथर्व व्यावसायिक अवसरों को पकड़ने में बहुत अच्छा था। अगर अथर्व ने सही मायने में ऐसा किया तो व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने वाले पहले खिलाड़ी के रूप में अपनी पहचान के अलावा व्हाइट रिवर सिटी गाइडबुक्स की वैधता की निश्चित रूप से गारंटी थी। विभिन्न बड़े गिल्ड सभी उनके लिए प्रतिस्पर्धा करेंगे। उसे स्वीकार करना पड़ा कि वह भी अथर्व के व्यापार कौशल की प्रशंसक थी। व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र के भीतर बड़े और छोटे दोनों तरह के अनगिनत गिल्ड थे। एक मोटा अनुमान संख्या को एक हजार से ऊपर रखेगा। यहां तक कि अगर अथर्व ने इनमें से प्रत्येक गिल्ड से केवल एक हजार क्रेडिट अर्जित किए, तब भी वह दस लाख से अधिक क्रेडिट अर्जित कर सकता था। जब उसने उसके बारे में एक सरलीकृत संस्करण का जिक्र सुना तो यह स्पष्ट रूप से औसत खिलाड़ियों के लिए था। इसे खरीदने वाले निश्चित रूप से अनगिनत खिलाड़ी होंगे, तो अथर्व उनसे भी अच्छी खासी कमाई करेगा। केवल कुछ घंटों के लिए जानकारी एकत्र करके व्हाइट रिवर सिटी के अपने नंबर वन के खिताब के अलावा अथर्व ने पहले ही एक ही रात में कई मिलियन का शुद्ध लाभ कमाया था। हो सकता है कि केवल अथर्व ही ऐसा कारनामा करने में सक्षम हो। मैं आपके विचार की प्रशंसा किए बिना नहीं रह सकता। हालांकि मैं यह जानकारी पहले से प्राप्त करना चाहता हूं। बेशक मैं अधिक कीमत चुकाऊंगा। इसे दूसरे तरीके से रखने के लिए मुझे आशा है कि आप सूचना के जारी होने में तीन या चार घंटे की देरी कर सकते हैं। मैं न केवल उच्च कीमत पर जानकारी खरीदूंगा, बल्कि मैं स्थगन शुल्क के रूप में एक मिलियन क्रेडिट का भुगतान करने को भी तैयार हूं।
मुझे आश्चर्य है कि क्या यह संभव होगा, कोमल हिम ने मुस्कुराते हुए पूछा। एक लाख क्रेडिट स्थगन शुल्क है ना? अथर्व वास्तव में चौंक गया था। मूल रूप से जेंटल स्नो से संपर्क करके वह केवल व्हाइट रिवर सिटी गाइडबुक को अग्रिम रूप से बेचने का इरादा रखता था। उसने नहीं सोचा था कि जेंटल स्नो की ऐसी चाल होगी। वह मदद नहीं कर सकता था, लेकिन उसकी बुद्धिमत्ता की सराहना करता था। वास्तव में भले ही जेंटल स्नो ने कोई मुआवजा नहीं दिया हो, फिर भी वह गाइडबुक को जारी करने में दो या तीन घंटे की देरी करेगा। इस तरह गाइडबुक्स की विश्वसनीयता और भी अधिक होगी। साथ ही यह उन गिल्डों की तात्कालिकता को बढ़ाएगा। आखिरकार वे पहले से ही स्तर दस तक पहुँचने के करीब थे, इसलिए उन्हें व्हाइट रिवर सिटी के बारे में जानकारी की सख्त जरूरत थी। क्या यह पर्याप्त नहीं है? तो दो मिलियन ठीक होना चाहिए, है ना? जेंटल स्नो ने अपनी भौहों को थोड़ा सिकोड़ लिया, यह महसूस करते हुए कि अथर्व कुछ हद तक पैसे का लालची था। नहीं, एक लाख काफी है। यह बस। मुझे आश्चर्य है कि क्या आप सरलीकृत संस्करण या लग्जरी संस्करण चाहते हैं? अथर्व ने हंसते हुए चिढ़ाया। क्या आपको पूछने की भी जरूरत है? जितना अधिक विस्तृत उतना अच्छा, जेंटल स्नो ने अपनी आँखें अथर्व पर घुमाईं। वह विस्तार शुल्क के रूप में एक मिलियन क्रेडिट खर्च करने को भी तैयार थी, तो क्या उसके पास उस तरह के पैसे की कमी भी होगी? वह तो लग्जरी संस्करण होगा। मैं इसे बीस हजार क्रेडिट के लिए बेच रहा हूँ। वास्तव में मेरे पास अभी भी मेरे पास गाइडबुक का एक सुपर लग्जरी संस्करण है। मुझे आश्चर्य है कि क्या मिस स्नो की इसमें दिलचस्पी होगी, पूछने पर अथर्व मुस्कुराया। एक सुपर लग्जरी संस्करण? आपको इसके लिए कितना चाहिए? जेंटल स्नो ने जवाब दिया, थोड़ा तिरस्कारपूर्ण। दस लाख, अथर्व ने गंभीरता से कहा। लग्जरी संस्करण बीस हजार क्रेडिट के लिए बेच रहा है, लेकिन आप दस लाख क्रेडिट के लिए सुपर लग्जरी संस्करण बेच रहे हैं? क्या तुम मुझे मूर्ख समझ रहे हो? कोमल हिम आरोपी। यह कैसे हो सकता है? मैंने इसे बनाने में अपना खून बहाया है। यदि आप यह नहीं चाहते हैं तो हो। इसी तरह केवल लग्जरी संस्करण खरीदना ही पर्याप्त है। अथर्व केवल नेक इरादों से भरा था। वह सुपर लग्जरी संस्करण में वास्तव में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जोड़ देगा। उदाहरण के लिए, खुद को जल्दी से विकसित करने के मामले से संबंधित जानकारी और व्हाइट रिवर सिटी में उपलब्ध विभिन्न दैनिक खोज के बारे में जानकारी जो किसी के स्तर और प्रतिष्ठा को तेजी से बढ़ा सकती है। हालाँकि यह बहुत अधिक जानकारी नहीं थी, फिर भी इसने जो सहायता प्रदान की वह काफी थी। यह जेंटल स्नो को अन्य गिल्डों से काफी दूरी तक आगे बढ़ने की अनुमति देने के लिए पर्याप्त था। मूल रूप से अथर्व का इरादा इस जानकारी को बेचने का नहीं था। हालाँकि जेंटल स्नो थोड़ा खास मामला था। मुख्य कारण यह था कि ऑरोबोरोस गिल्ड जेंटल स्नो का संबंध था, उसके साथ कोई संघर्ष नहीं था। आखिरकार ऑरोबोरोस की मुख्य शक्ति राजधानी शहर स्टारमून सिटी में स्थित थी। जेंटल स्नो को जल्दी या बाद में अपने विकास को जारी रखने के लिए राजधानी जाना होगा। अभी उन्होंने बस जेंटल स्नो को एहसान करने की पेशकश की। भविष्य में अगर उसे परेशानी का सामना करना पड़ा तो वह उसकी मदद करने के लिए जेंटल स्नो भी प्राप्त करने में सक्षम हो सकता है।
आखिरकार व्हाइट रिवर सिटी में प्रतिस्पर्धा का कड़ा होना तय था। अगर कुछ बड़े गिल्ड ने जानबूझकर खुद को निशाना बनाया, जबकि उनके कार्यों ने उन्हें निगल लिया, तो वे जेंटल स्नो से सहायता मांग सकते थे। जेंटल स्नो के व्यक्तित्व के साथ वह निश्चित रूप से उसकी मदद करेगी। साथ ही अथर्व के ऐसा करने का एक और कारण खुद से ध्यान हटाना था। विनाश ने हमेशा महान का पीछा किया। यदि आसपास कोई और अधिक उत्कृष्ट अस्तित्व होता तो विभिन्न बड़े संघ अपनी दृष्टि को अथर्व से उस अस्तित्व में स्थानांतरित कर देते। अथर्व अपने एक्शन से एक तीर से दो निशाने साध सका और केवल जेंटल स्नो का निर्णय ही अंतिम बाधा बना रहा। कुछ सेकंड की चुप्पी के बाद जेंटल स्नो ने एक गहरी आह भरी और कहा, ठीक है, फिर मैं इसे खरीदूंगा। आप इसे मुझे कब दे सकते हैं? आधे घंटे में, अथर्व ने पुष्टि की। फिर अच्छा है, मैं उस समय आपको पैसे ट्रांसफर कर दूंगा। जेंटल स्नो ने फोन काट दिया। जेंटल स्नो के पास खड़े होकर झाओ युएरू ने बातचीत का हर शब्द सुना था। उलझन में उसने पूछा, स्नो, मैं तुम्हें फटकारने की कोशिश नहीं कर रही हूं, लेकिन यद्यपि ये अथर्व दुर्लभ शीर्ष स्तरीय विशेषज्ञों में से एक है, केवल कुछ ही घंटों के भीतर उसने संभवतः कितनी जानकारी एकत्र की होगी। उल्लेख नहीं करने के लिए उस जानकारी की कीमत एक मिलियन क्रेडिट भी है। वह स्पष्ट रूप से सिर्फ हमसे जल्दी पैसा बनाने की कोशिश कर रहा है। वह ये अथर्व कपटी है। हम पहले ही उसकी बहुत मदद कर चुके हैं और यहां तक कि अंडरवर्ल्ड द्वारा उसे निशाना बनाए जाने के मामले से भी निपट चुके हैं। जेंटल स्नो ने आहें भरते हुए कहा, आइए हम न्याय करने से पहले इसे देखें। वास्तव में उसने भी जानकारी के बारे में बहुत आशा नहीं रखी थी। यदि इसमें वास्तव में कुछ मूल्यवान जानकारी होती तो वह कम से कम बहुत बड़ा नुकसान नहीं उठाती। जिसके बाद अथर्व ने stabbing heart of the assassins alliance के साथ भी इसी तरह का सौदा किया। हालांकि उन्होंने इस बार सुपर लग्जरी संस्करण पेश नहीं किया। आखिरकार हत्यारे के गठबंधन की मुख्य शक्ति व्हाइट रिवर सिटी में तैनात थी। स्टैबिंग हार्ट के साथ उनकी दोस्ती के कारण ही उन्होंने उन्हें पहले से ही जानकारी बेच दी थी। स्टैबिंग हार्ट स्वाभाविक रूप से यह जानता था, इसलिए वह अथर्व के कार्यों से बहुत प्रभावित हुआ। उन्होंने अथर्व को आभार के रूप में तुरंत पचास हजार क्रेडिट का भुगतान किया। साथ ही व्हाइट रिवर सिटी के बारे में इस जानकारी के साथ स्टैबिंग हार्ट को भी व्हाइट रिवर सिटी में मार्शल यूनियन के विकास को दबाने के मामले की समीक्षा करने के लिए उच्च से अनुरोध करने का विश्वास होगा। इस तरह मार्शल यूनियन के पास अथर्व से परेशान होने का समय भी नहीं होगा। देखते ही देखते आधा घंटा और बीत गया। अथर्व अंतः व्हाइट रिवर सिटी गाइडबुक के सुपर लग्जरी संस्करण को संकलित और व्यवस्थित करने में कामयाब रहे। इसके बाद उन्होंने इसे जेंटल स्नो, ब्लैकी और अपनी टीम के अन्य सदस्यों को भेजा। ब्लैकी की पावर लेवलिंग स्पीड के साथ टीम का हर सदस्य जल्दी से लेवल दस तक पहुंच जाएगा। वे जेंटल स्नो की तुलना में बहुत तेज होंगे, इसलिए अथर्व को ब्लैकी और अन्य लोगों को समय से पहले व्हाइट रिवर सिटी की बेहतर समझ प्रदान करनी थी, अन्यथा वे व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने के बाद बस खो जाएंगे। इस समय फोर्जिंग रूम का धातु का दरवाजा खुल गया और सेलियोरा बाहर चला गया। फोर्जिंग रूम में प्रवेश करने की तुलना में सेलियोरा स्पष्ट रूप से अब अधिक थका हुआ महसूस कर रही थी।
एकदम साफ पसीने ने उसकी स्वस्थ गेहुए रंग की त्वचा को ढक लिया और ऐसा लग रहा था जैसे वह अभी अभी पानी के कुंड से बाहर निकली हो। उसका रूप पूरी तरह से मोहक था। लो, यह आइटम तुम्हारे लिए है। सेलियोरा ने फोर्जिंग की किताब निकाली और बड़ी अनिच्छा के साथ अथर्व को सौंप दी। उसने फिर एक लौलाल उड़ने वाला डार्ट निकाला। इस उड़ने वाली डार्ट ने एक शानदार लाल रंग बिखेरा जिसने एक व्यक्ति के दिल को मदहोश कर दिया। महाकाव्य रैंक वाली महान तलवार के अलावा इस आइटम को मेरी सबसे बड़ी कृति कहा जा सकता है। सामग्री की गुणवत्ता एक सीमित कारक होने के कारण यह आइटम एपिक रैंक हासिल नहीं कर सका। हालांकि यह अभी भी डार्क गोल्ड रैंक को पार कर गया है। आप इसे सुपर डार्क गोल्ड रैंक वाला फेंकने वाला हथियार कह सकते हैं, इसलिए आपको इसे ठीक से संजोना होगा। सुपर डार्क गोल्ड रैंक वह क्या है? अथर्व को शक हुआ। डार्क गोल्ड था तो डार्क गोल्ड था। यदि यह महाकाव्य था तो यह महाकाव्य था। सुपर डार्क गोल्ड रैंक क्यों होगी? सेलियोरा ने जिस अर्थ को व्यक्त करने की कोशिश की उसे देखते हुए यह आइटम दो रैंकों के बीच एक विशेष गुण रखता था। अथर्व की यादों में सुपर डार्क गोल्ड रैंक का कोई जिक्र नहीं था। हालांकि अगर सेलियोरा जैसे मास्टर फोर्जर ने इसे ऐसा कहा तो यह वही था। केवल इस धधकते उल्का में किस प्रकार के गुण होंगे? क्या आप इस बारे में अनिश्चित हैं कि सुपर डार्क गोल्ड रैंक क्या है? इस तरह की उत्कृष्ट कृति बनाने के बाद सेलियोरा बहुत अच्छे मूड में थे, इसलिए उसने समझाया, यह पूरी तरह से समझ में आता है कि आपने इसके बारे में नहीं सुना है। ग्रैंडमास्टर फोर्जर रैंक के उन पुराने राक्षसों के लिए इस तरह के मामले केवल निजी हैं। यहां तक कि मैंने इसे संयोग से खोजा। वास्तव में गॉड्स डोमेन में डार्क गोल्ड के बाद की रैंक एपिक है। हालांकि इन दोनों रैंकों के बीच एक विशाल दहलीज है। कोई कह सकता है कि डार्क गोल्ड रैंक से एपिक रैंक में अपग्रेड किए जाने पर आइटम गुणवत्ता में भारी छलांग लगाते हैं। क्या आपको नहीं लगता कि यह अजीब है? अथर्व ने सहमति व्यक्त करते हुए सिर हिलाया। यह वैसा ही था जैसा सेलियोरा ने कहा था। Dark gold equipment fine gold equipment से कुछ ही ज्यादा मजबूत था। हालांकि विशेषताओं के संबंध में epic equipment dark gold equipment से कई स्तरों पर था। उदाहरण के लिए माविस गार्ड को ब्लैकी के हाथों में लें। यह अथर्व के हाथों में सिल्वर लेक से कहीं बेहतर था, जिसमें एक डार्क गोल्ड वेपन के प्रतिद्वंद्वी गुण थे। बस एक महाकाव्य हथियार को लैस करने से ब्लैकी को अथर्व की तुलना में एक मजबूत क्षति आउटपुट और अटैक पावर मिली। एपिक रैंक वाली वस्तु की शक्ति स्पष्ट थी। ऐसा लगता है कि आप भी इन दो रैंकों के बीच के अंतर को समझते हैं, सेलियोरा ने मुस्कुराते हुए कहा। वास्तव में एपिक रैंक वाले उत्पादों का एक और नाम है। दूसरा नाम यह पहली बार अथर्व ने इस बारे में सुना था। सही बात है, दूसरा नाम। यह कुछ ऐसा भी है जिसे मैंने बुक ऑफ फोर्जिंग पर शोध करने के बाद पाया है, जो आपने मुझे उधार दिया था। साथ ही वर्षों से मैंने जो साहित्य एकत्र किया है, सेलियोरा ने सिर हिलाया। प्राचीन काल में महाकाव्य क्रम वाली वस्तुओं को असाधारण वस्तुएं भी कहा जाता था। इन वस्तुओं के मालिकों के पास एक पूर्ण शक्ति होगी जो उन्हें साधारण नश्वर लोगों से आगे निकलने की अनुमति देगी। इस प्रकार उन्हें असाधारण के रूप में जाना जाता था। इस बीच मैंने धधकते उल्का को फोर्ज करने में किसी असाधारण सामग्री का उपयोग नहीं किया, इसलिए यह एक असाधारण वस्तु नहीं बन सका। हालांकि इसे अभी भी एक छद्म साधारण वस्तु माना जा सकता है।
एक छद्म साधारण वस्तु अथर्व को कुछ बातें समझ में आने लगी। वह धधकते उल्का के गुणों के बारे में और भी अधिक उत्सुक हुए बिना नहीं रह सका, जिसने सेलियोरा को इतना रोमांचित कर दिया। फिर इसे स्वयं देखें। सेलियोरा ने धधकते उल्का को अथर्व को सौंपते हुए धीरे से कहा, एक छद्म साधारण वस्तु वह अधिकतम सीमा है जिसे नश्वर अपनी शक्ति से प्राप्त कर सकते हैं, जबकि इस धधकते उल्का को एक उत्कृष्ट कृति माना जा सकता है जो एक असाधारण वस्तु के सबसे करीब है। ये शब्द सुनते ही अथर्व का दिल तेजी से धड़कने लगा। यह एक ऐसा आइटम था जो एपिक रैंक वाले आइटम की गुणवत्ता के करीब था। सबसे अधिक संभावना है उनके जादू हथियार एबिसल ब्लेड के अलावा उनके कब्जे में कोई अन्य वस्तु इस धधकते उल्का का मुकाबला नहीं कर सकती थी। इसके अलावा अपने पिछले जीवन में उन्हें जो प्रज्वलित उल्का मिला था वह केवल डार्क गोल्ड रैंक था। उन्हें इस जीवन में एक छद्म साधारण वस्तु प्राप्त करने की उम्मीद नहीं थी। अथर्व ने तुरंत सेलियोरा से धधकते उल्का को प्राप्त किया। इसकी विशेषताओं पर एक नजर डाली। ज्वलनशील उल्का, फेंकता हथियार, डार्क गोल्ड रैंक। उपकरण की आवश्यकता, शक्ति 120, चपलता 140। अटैक पावर, खिलाड़ी की ताकत 2, शक्ति प्लस 50, चपलता प्लस 65, धीरज प्लस 10। हमले की गति प्लस 5, अधिकतम फेंकने की दूरी 45 गज। स्तर प्लस 8 पर ध्यान न दें। हमले की गति में 15% की वृद्धि हुई। हमला करते समय लक्ष्य की रक्षा को अनदेखा करने का 35% मौका। चौगुनी प्रेत प्रभाव को सक्रिय करने का 30% मौका। प्रत्येक प्रेत 50% लॉक क्षति का कारण बनता है। नॉकबैक प्रभाव को सक्रिय करने का 10% मौका। जलती हुई लपटों के प्रभाव को सक्रिय करने का 5% मौका। 10 सेकंड के लिए हर सेकंड लक्ष्य को 200 लॉक क्षति से निपटना। 5 गुना तक ढेर हो जाता है। अतिरिक्त कुशलता, परमेश्वर के क्रोध को भड़काना। चालीस तीन गज के क्षेत्र में दुश्मनों को भौतिक और ज्वाला क्षति पहुंचाता है। प्रारंभिक लक्ष्य को 900% नुकसान पहुंचाता है और प्रत्येक लगातार दुश्मन को कम से कम 500% नुकसान के साथ क्षति 10% कम कर देता है। कूलडाउन 3 मिनट। धधकते उल्का को ग्रैंडमास्टर फोर्जर सेलियोरा द्वारा बनाया गया था। इसकी सामग्री की सीमा के कारण यह केवल एक छद्म साधारण वस्तु है जो नश्वर पुरुषों की बहुत सीमा पर शक्ति रखती है। एपिक रैंक की अग्नि प्रकार की सामग्री को इकट्ठा करने के बाद ब्लेजिंग उल्का को एपिक रैंक वाली वस्तु में बदल दिया जा सकता है। उपयोगकर्ता प्रतिबंध, ये अथर्व गिराया नहीं जा सकता। व्यापार करने में असमर्थ। जब अथर्व ने इन गुणों को देखा तो वह तुरंत अवाक रह गया। एक छद्म साधारण वस्तु की अपेक्षा के अनुसार यह साधारण डार्क गोल्ड रैंक वाली वस्तुओं से कहीं बेहतर थी। जब तक अथर्व के गुण पूर्वापेक्षा तक पहुंचते और वह प्रज्वलित उल्का को सुसज्जित करता, उसकी शक्ति तुरंत कई स्तरों तक बढ़ जाती। धधकते उल्का को प्राप्त करने के बाद अथर्व को आखिरकार लगा कि वह एक सच्चा तलवारबाज है। तलवारबाज वर्ग के दो रूप थे, द्वंद्वयुद्ध करने वाले तलवारबाज और दो हाथ वाले तलवारबाज। उसी समय एक तलवारबाज भी लंबी दूरी की फेंकने वाले हथियार से लैस हो सकता है।
हालाँकि एक तलवारबाज अभी भी अपने दिल में एक हाथापाई वर्ग था, इसलिए उनके हमले विशेष रूप से शक्तिशाली नहीं थे। अधिकांश स्वॉर्ड्समैन खिलाड़ियों ने रेंज्ड थ्रोइंग हथियारों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। हालाँकि अथर्व ने अपने हमलों पर बहुत भरोसा किया। आखिरकार ऐसे कई उदाहरण थे जब हाथापाई का मुकाबला करने वाले राक्षसों का सामना करना मुश्किल था। अगर वह रेंज्ड अटैक्स पर स्विच कर सकता है तो उसके लिए काफ़ी आसान समय होगा। इसके अलावा गॉड्स डोमेन में बहुत सारे साझा कौशल थे। उनमें से कुछ फेंकने के कौशल भी थे। अगर अथर्व उनमें से कुछ सीख सकता है तो वह अन्य श्रेणीबद्ध वर्गों से बहुत पीछे नहीं रहेगा। अब जब उसके पास छद्म साधारण वस्तु द ब्लेजिंग उल्का थी तो कई तरह के हमले अब अथर्व की कमजोरियों में से एक नहीं थे। इसके अलावा हथियार फेंकना उपभोग्य वस्तुएँ नहीं थीं। इसकी फोर्जिंग में शामिल जादुई अवयवों के कारण ब्लेजिंग उल्का के उपयोग की संख्या असीमित थी। जब भी कोई फेंकने वाला हथियार किसी दुश्मन से टकराता है तो वह तुरंत गायब हो जाता है और खिलाड़ी के हाथों में फिर से आ जाता है। यह एक अत्यंत सुविधाजनक कार्य था। दुर्भाग्य से अथर्व की वर्तमान विशेषताओं ने उसे प्रज्वलित उल्का से लैस करने से रोक दिया। वह वर्तमान में पहने हुए उपकरणों को बदलकर और उन्नत करके ही वह धधकते उल्का की आवश्यकताओं को प्राप्त कर सकता था। जब अथर्व ने धधकते उल्का का परिचय पढ़ना समाप्त किया तो वह अचानक चौंक गया। सेलियोरा मूल रूप से एक मास्टर फोर्जर थी, इसलिए परिचय ने उसे ग्रैंड मास्टर फोर्जर के रूप में क्यों वर्णित किया? मास्टर सेलियोरा, क्या ऐसा हो सकता है कि आप पहले से ही एक ग्रैंड मास्टर जालसाज हैं? अथर्व ने सेलियोरा की ओर शक भरी निगाहों से देखा। सिस्टम परिचय को नकली नहीं बनाया जा सका। यदि सिस्टम ने इसे प्रदर्शित किया है तो यह सच होना चाहिए। हालाँकि यह समझ से बाहर था। सेलियोरा, जो तीस साल का भी नहीं था, वास्तव में एक ग्रैंडमास्टर जालसाज बन गया था। पूरे स्टारमून किंगडम में एक भी ग्रैंडमास्टर जालसाज नहीं था। ग्रैंडमास्टर फोर्जर्स अस्तित्व थे, जो भगवान के डोमेन में फोर्जिंग के शिखर पर खड़े थे, और यहाँ तक कि टियर पाँच एपेक्स पावर हाउस को ग्रैंडमास्टर फोर्जर तक चूसना पड़ा था। उनकी स्थिति किसी देश के शासक से कम नहीं थी। आमतौर पर एक साम्राज्य की राजधानी शहर या ब्लैकविंग सिटी जैसी जगहों पर भाग्य के साथ एक ग्रैंडमास्टर फोर्जर से मिल सकता है। इस बीच उनके सामने सेलियोरा एक ऐसा ही अस्तित्व था। हम मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम्हारी नज़र इतनी तेज होगी। मैं वास्तव में एक ग्रैंडमास्टर जालसाज बन गया हूँ। हालाँकि यह सब आपके लिए धन्यवाद है। यदि आपने मुझे फोर्जिंग की पुस्तक उधार नहीं दी तो मुझे उन रहस्यों को उजागर करने की अनुमति नहीं दी, जिन्होंने मुझे पिछले कई वर्षों से परेशान किया है, फिर भी मेरे लिए ग्रैंडमास्टर बनना असंभव होगा। धन्यवाद के रूप में यहाँ मेरा संचार क्रिस्टल है। भविष्य में आप इस मद के माध्यम से किसी भी समय मुझसे संपर्क कर सकते हैं, सेलियोरा ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया। System hidden quest search for Seliora पूरा हुआ। ग्रैंडमास्टर जालसाज बनने में सेलियोरा की सहायता से आगे निकल गया। छद्म साधारण वस्तु धधकते उल्का के साथ पुरस्कृत खिलाड़ी। सेलियोरा के कम्युनिकेशन क्रिस्टल को पुरस्कृत करना। सेलियोरा की अनुकूलता में 200 अंकों की वृद्धि हुई। स्टारमून किंगडम प्लस 50 में प्रतिष्ठा। व्हाइट रिवर सिटी प्लस 300 में प्रतिष्ठा। ग्रैंडमास्टर का मित्र शीर्षक प्राप्त किया।
फोर्जिंग प्रवीणता में 500 अंकों की वृद्धि हुई। पुरस्कृत दो सौ शून्य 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 पर। अथर्व तुरंत चौदह के स्तर पर पहुँच गया। पुरस्कारों की इस श्रृंखला को देखकर अथर्व काफ़ी देर तक सन्न रह गया। इस तथ्य को नजरअंदाज करते हुए कि सेलियोरा के संचार क्रिस्टल के साथ वह अक्सर सेलियोरा से उनके लिए कुछ मामलों को संभालने का अनुरोध कर सकता है। व्हाइट रिवर सिटी में सिर्फ़ 300 प्रतिष्ठा अंक व्हाइट रिवर सिटी में एक अचल संपत्ति की खरीद को बहुत आसान बना देंगे। जब तक वह एक बैरन बन गया, वह गिल्ड रेजिडेंस की स्थापना करते हुए व्हाइट रिवर सिटी में निजी क्षेत्र खरीद सकता था। हालाँकि एक बैरन केवल व्हाइट रिवर सिटी की सबसे बाहरी भूमि खरीद सकता था। सलियोरा के लिए वह हाल ही में एक ग्रैंडमास्टर जालसाज बनी थी, इसलिए वह एक यात्रा पर जाने का इरादा रखती थी। वह अपनी पहली एपिक रैंक वाली वस्तु बनाकर अपनी उपलब्धि का जश्न मनाना चाहती थी, इसलिए उसे सामग्रियों का पता लगाने और खोजने की ज़रूरत थी। इसके तुरंत बाद अथर्व लोहार से चला गया। यह देखते हुए कि समय बिल्कुल सही था। अथर्व ने व्हाइट रिवर सिटी गाइडबुक को आधिकारिक मंचों पर पोस्ट किया, पोस्ट को तीन घंटे में प्रकाशित करने के लिए निर्धारित किया। इसके बाद उन्होंने ब्लैकविंग सिटी के लिए पास का इस्तेमाल किया, वहाँ टेलीपोर्टिंग की। अथर्व के जाने के कुछ ही समय बाद खिलाड़ियों के एक और जत्थे ने व्हाइट रिवर सिटी में कदम रखा। तुरंत White River City region system announcement की गूंज उठी। हाँ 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 हम आखिरकार व्हाइट रिवर सिटी में आ गए हैं। यह जगह शानदार दिखती है। ऐसे अद्भुत एनपीसी। जिस क्षण ब्लैकी और अन्य लोग व्हाइट रिवर सिटी पहुँचे, उस अद्भुत नजारे ने उन सभी को स्तब्ध कर दिया। उनकी भावनाएँ खुशी, उत्साह और गर्व की एक अवर्णनीय भावना के बीच वैकल्पिक थीं। व्हाइट रिवर सिटी में सभी अचानक आ गए थे। ब्लैकी और लोनली स्नो के अलावा, जो दोनों अपेक्षाकृत शांत रहे, कोला और अन्य अचंभे में थे। उन्हें लगा कि वे स्वप्न में हैं। जब फायर डांस और कोला ब्लैकी के साथ फिर से इकट्ठा हुए तो उन्हें पता चला कि ब्लैकी और लोनली स्नो वास्तव में उन्हें लेवल 20 के राक्षसों के एक समूह से निपटने के लिए लाए थे। उस समय सदमे से उन्हें लगभग दिल का दौरा पड़ा था। गॉड्स डोमेन किसी भी अन्य आभासी वास्तविकता खेल के विपरीत था और गॉड्स डोमेन में उच्च स्तर के राक्षसों को मारना एक अत्यंत कठिन कार्य था। इसके अलावा उनका औसत स्तर लेवल आठ तक भी नहीं पहुँचा था। लेवल बीस स्वैम्प राइनो को चुनौती देना उनके लिए बस आत्मघाती था। फिर भी ब्लैकी और लोनली स्नो ने तुरंत अपने समूह को खींच लिया और दलदल गैंडों की ओर बढ़ गए। दोनों ने ऐसा अभिनय किया जैसे दलदली गैंडे स्तर 20 के राक्षस नहीं थे, लेकिन स्तर शून्य ग्रीन ग्नो मौत की प्रतीक्षा कर रहे थे। हालाँकि फायर डांस और कोला कल्पना नहीं कर सकते थे कि वास्तव में क्या हुआ था। ब्लैकी ने तुरंत स्तर 20 के गैंडों को भून लिया। लोनली स्नो ने एक ही नर्क की ज्वाला से लालच दिया था। यह ऐसा था जैसे गैंडे किसी कमज़ोर आभा से पीड़ित थे। उस समय उनके अनुभव बार तुरंत एक बड़े हिस्से से बढ़ गए। इस दृश्य को देखते हुए कोला और अन्य लोगों की आँखें आश्चर्य से अपनी जेब से लगभग बाहर निकल आई थीं। एक कहावत थी, तीन दिन बीत जाने के बाद कोई भी दूसरों को आंकने के लिए अपने पुराने दृष्टिकोण का उपयोग नहीं कर सकता है। एक, हालाँकि इसमें तीन दिन गुजरने की शर्त शामिल थी। एक दूसरे से अलग हुए केवल कई घंटे हुए थे, लेकिन ब्लैकी और लोनली स्नो की वृद्धि दर एक लिफ्ट का उपयोग करके एक सीढ़ी चढ़कर आरोही से ऊपर की ओर बढ़ गई थी। यह ऐसा था मानो उनकी विकास दर को हार्मोन के इंजेक्शन दिए गए हों, जो दसियों गुना बढ़ रहे हों।
आधे घंटे के भीतर उन सभी ने सामूहिक रूप से एक स्तर प्राप्त कर लिया था। जब उन्होंने ब्लैकी और लोनली स्नो के स्तरों के बारे में पूछा तो कोला और फायर डांस दोनों पूरी तरह चौंक गए। वे दोनों पहले से ही लेवल तेरह थे। इस गैप ने अंतर की दुनिया बना दी। ब्लैकी और लोनली स्नो अचानक इतने ताकतवर कैसे हो गए? वे जिस एकमात्र संभावना के बारे में सोच सकते थे, वह यह थी कि उनके टीम लीडर अथर्व ने दोनों को शक्तिस्तरित किया था। यह ब्लैकी और लोनली स्नो की उपलब्धियों की एकमात्र तार्किक व्याख्या भी थी। इस बीच फायर डांस और जल भैंस दोनों अथर्व से पूरी तरह से चौंक गए। अथर्व ही इतना शक्तिशाली होता तो अच्छा होता। हालाँकि उनकी टीम के पास दो अन्य स्तर तेरह पावर हाउस भी थे। यह टीम कितनी शक्तिशाली थी। यदि दूसरों को यह पता चलता है तो वे आसमान गिरने से कम चौंक सकते हैं। कई घंटों के बाद कोला और अन्य एक के बाद एक दसवें स्तर पर पहुँच गए। इस बीच ब्लैकी और लोनली स्नो दोनों चौदह के स्तर तक पहुँच गए थे। उन्होंने अथर्व के अनुरोध के अनुसार काम किया, व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश किया और खुद को शहर से परिचित कराया। वे तब कुछ दुर्लभ और दैनिक खोज प्राप्त करेंगे, खोज के पूरा होने के बदले में कुछ दुर्लभ वस्तुएँ प्राप्त करेंगे। हालाँकि व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश करने के कुछ ही समय बाद एक सिस्टम घोषणा उनके कानों में पड़ी। White river city region system announcement, पाँच खिलाड़ियों ने व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश किया है। व्हाइट रिवर सिटी की रैंकिंग सूची को सक्रिय करना। White river city region system announcement, पाँच खिलाड़ियों ने व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश किया है। व्हाइट रिवर सिटी की रैंकिंग सूची को सक्रिय करना। White river city region system announcement, पाँच खिलाड़ियों ने व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश किया है। व्हाइट रिवर सिटी की रैंकिंग सूची को सक्रिय करना। घोषणा को तीन बार दोहराने के बाद व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र के सभी खिलाड़ियों को अचंभे में डाल दिया गया। यह कैसी स्थिति थी? पाँच से अधिक खिलाड़ी पहले ही व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश कर चुके हैं। अथर्व को यह कारनामा किए हुए कितना समय हो गया था? बकवास। ये लोग बड़े होकर क्या खाते थे? मैं केवल स्तर आठ तक पहुँचा हूँ, फिर भी पहले से ही स्तर दस का एक समूह है। क्या वे सामान्य रूप से नहीं खेल सकते? यह नहीं हो सकता, है ना? इनमें से कोई भी व्यक्ति गिल्ड का खिलाड़ी नहीं है। वे सभी स्वतंत्र खिलाड़ी कैसे हो सकते हैं? हाँ हाँ हाँ। बहुत अद्भुत। क्या उन मंडलियों ने नहीं सोचा था कि वे बहुत अद्भुत थे? यह उन्हें सिखाएगा कि हम जैसे स्वतंत्र खिलाड़ी अभी भी सबसे मज़बूत हैं। मैंने इन लोगों के बारे में पहले क्यों नहीं सुना? बस ये लोग कौन हैं? इसके अलावा उन्होंने व्हाइट रिवर सिटी में एक साथ प्रवेश भी किया। वे एक ही पार्टी के खिलाड़ी नहीं हो सकते, ठीक है। व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र के खिलाड़ियों ने ब्लैकी और अन्य लोगों के व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश और क्षेत्रीय रैंकिंग सूची की सक्रियता पर चर्चा की। रैंकिंग सूची में शामिल खिलाड़ी निस्संदेह इस समय सबका ध्यान है। छानबीन करना। मैं जानना चाहता हूँ कि ये लोग कौन हैं। वे सभी स्वतंत्र खिलाड़ी हैं।
उनसे तुरंत संपर्क करें। भले ही हमें उन्हें आधिकारिक पद देना पड़े, हमें उन्हें अपने गिल्ड में भर्ती करना चाहिए। विभिन्न बड़े संघों ने उन पर भारी दबाव महसूस किया। रैंकिंग सूची विभिन्न बड़े संघों के बीच एक प्रतियोगिता होनी चाहिए थी, फिर भी यह अब स्वतंत्र खिलाड़ियों के एक समूह की थी। इसके अलावा उन्होंने शीर्ष छह पदों पर कब्जा कर लिया था। इसने इन बड़े गिल्डों को पूरी तरह से शर्मिंदा कर दिया। अभी इन संघों को इन स्वतंत्र खिलाड़ियों को अपने संघों में भर्ती करने की आवश्यकता थी। इस तरह इन संघों के नाम भी रैंकिंग सूची में दिखाई देंगे। इस बीच ब्लैकी और लोनली स्नो ने अथर्व के पिछले अनुरोध का पालन किया। जिस क्षण उन्होंने व्हाइट रिवर सिटी में प्रवेश किया, सिस्टम ने पूछा कि क्या वे अपना नाम रैंकिंग सूची में रखना चाहते हैं। उन दोनों ने तुरंत प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। हालांकि कोला और टीम के अन्य पांच सदस्यों के लिए यह कोई बड़ी बात नहीं थी। यह उन बड़े संघों में खलबली मचाने का एक अच्छा मौका था और ऐसा करते हुए वे अपनी प्रसिद्धि बढ़ा सकते थे। आखिरकार कोला और अन्य अभी भी स्तर दस थे। यह एक अपेक्षित स्तर था। हालांकि यदि ब्लैकी और लोनली स्नो रैंकिंग सूची में अपना नाम जोड़ते हैं, यह दोधारी तलवार होगी। उन्हें प्रसिद्धि दिलाने के साथ साथ उनके जीवन में जहर भी घोल रहे हैं। अभी ये बड़े गिल्ड कोला और अन्य दस के स्तर तक पहुंचने को समझ सकते हैं। हालांकि अगर दो लेवल चौदह के खिलाड़ी अचानक रैंकिंग सूची में दिखाई देते हैं तो दिमाग की कोई भी मात्रा इन गिल्डों को चीजों को समझने की अनुमति नहीं दे सकती है। लेवल नौ से लेवल दस तक ले जाने के लिए पूरे दिन की मेहनत से अधिक की आवश्यकता होगी। यह समझ में आता था कि ब्लैकी और लोनली स्नो के पास शक्तिशाली तकनीकें थीं और एक अच्छा लेवलिंग स्पॉट मिला। हालांकि चार स्तरों का अंतर इन संघों को भड़काएगा। वे इस स्तर के रहस्य को प्राप्त करने के लिए भद्दे तरीके बनाएंगे। अभी अगर ब्लैकी और लोनली स्नो ने रैंकिंग सूची में अपना नाम प्रदर्शित किया तो वे व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में हर एक खिलाड़ी की दुश्मनी हासिल कर लेंगे। ये अथर्व का नाम क्यों नहीं है? इसके अलावा ये नाम इतने जाने पहचाने क्यों लगते हैं? जेंटल स्नो ने रैंकिंग सूची खोली, यह पता चला कि शीर्ष छह खिलाड़ी सभी समान रूप से स्तर दस के थे। हालांकि नंबर एक स्थान अथर्व का नहीं था, बल्कि फायर डांस नाम के एक खिलाड़ी का था। इसके अलावा अथर्व का नाम शीर्ष छह स्तर के दस खिलाड़ियों में बिल्कुल भी नहीं था। इस स्थिति ने जेंटल स्नो को बहुत भ्रमित किया। स्नो क्या कोला, नींद में सुस्ती और ग्लूटोनस माउस ये अथर्व के साथी नहीं हैं। उन्होंने डार्क मून कब्रिस्तान में अपना नाम भी हमारे नाम के साथ छोड़ दिया। मैंने कभी नहीं सोचा था कि उनकी लेवलिंग स्पीड इतनी तेज होगी। झाओ युएरू ने जल्दी से रैंकिंग सूची में नामों को पहचान लिया। इस दृश्य ने उन्हें झकझोर कर रख दिया था। आखिरकार उन्हें इन खिलाड़ियों की पृष्ठभूमि की स्पष्ट समझ थी। वे निश्चित रूप से गॉड्स डोमेन के अनाड़ी थे और वे विशेषज्ञ होने के करीब भी नहीं थे। पहली बार जब वे डेथली फॉरेस्ट में मिले थे और उस समय वे केवल नोब थे जिन्हें अथर्व ने बेतरतीब ढंग से पार्टी के लिए चुना था। दूसरी बार जब वे मिले, हालांकि उनका स्तर उसके बराबर नहीं था, उनके बीच की खाई कुछ कम हो गई थी। हालांकि अब वे उससे आगे निकल गए थे।
यह अविश्वसनीय था। झाओ येरू का रिमाइंडर मिलने के बाद अचानक जेंटल स्नो को एहसास हुआ। नतीजतन इस समय आमतौर पर शांत और आत्मविश्वास से भरी जेंटल स्नो ने आश्चर्य और घबराहट का एक रूप प्रकट किया। ये अथर्व, बस तुम कौन हो? कोमल हिमपात मदद नहीं कर सका, लेकिन अंदर ही अंदर आश्चर्य हुआ। अथर्व ने यह कैसे किया? इसके अलावा अथर्व, उनके अच्छे दोस्त ब्लैकी और लोनली स्नो ने वास्तव में रैंकिंग सूची में अपना नाम प्रदर्शित करने से परहेज किया था। कोमल हिम इस क्रिया को समझ नहीं पाई। आखिरकार अथर्व ने व्यक्तिगत रूप से जिन नोब्स का नेतृत्व किया था, वे सभी स्तर दस तक पहुंच गए थे। उन्हें विश्वास नहीं था कि उनके अच्छे दोस्त ब्लैकी और लोनली स्नो लेवल दस नहीं बन पाए थे। एकमात्र संभावना यह थी कि उन्होंने अपने स्तरों को छुपाया था। लेकिन वे अपने स्तर को क्यों छिपाना चाहेंगे? क्या यह उनकी प्रतिष्ठा बढ़ाने का अच्छा मौका नहीं था? वे उन्हें क्यों छिपाएंगे? क्या हासिल करना था? अचानक जेंटल स्नो ने एक संभावना के बारे में सोचा, या इससे भी बेहतर, एकमात्र संभावना। इस संभावना के बारे में सोचने के बाद कोमल हिम अनैच्छिक रूप से कंपकंपी।